एवं मनर्शक्ति केंद्र की तरफ से मैं डॉक्टर मनीशन शेमबेकर आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारी संस्कृती में संस्कार का अनन्य साधारन महत्व है हम अपने आने वाली पीडी को अच्छे से अच्छे संस्कार देकर उनका अच्छा संगोपन करना चाहते हैं आप सब लोगों ने अभिमन्यों की कहानी तो सुनी होगी जिसने गर्भावस्ता में ही चक्रवी उबहिदने की तकनीक सीख ली सी हमारा यहां मानना है कि अगर मा गर्भावस्ता के दौरान अच्छा देखे, अच्छा सुने या अच्छा पढ़े तो उससे आने वाले शिशु पर बहुत है पॉजिर्टिव यानि सकारत्मक प्रभाव पढ़ता है और उसके संगोपन में हमें काफी आसानी होती है हमारा हमेशा से यहां प्रयास रहा है कि हम भावी माताओं तथा नवजाच शिशु को अधिक से अधिक सुविधाएं प्रदान कर सकते इसके अंतरगत हमारी इन हाउस फूड की व्यवस्था प्रति दिन पीडियाट्रिशन का राउंड न्यूबॉर्ण स्क्रीनिंग जैसी सुविधाएं मुहया कराई है इसके अंतरगत यहां गर्भसंसकार का जो क्लास हर महीने हम लेते हैं वो भी आता है इसके लिए मैं जैश्रीताई, आराधना और सचिन दादा मात औरकर तता मनशक्ति केंद्र को काफी धन्यवाद देना चाहती हूँ क्योंकि उनके बिना हम यह कारेक्रम नहीं कर पाते हाल है में हमने पीडियाट्रिक ओपीडी शुरू किये जो सुबह 10 से 12 तता शाम 6 से 7 रहती है अभी अभी हमने इसे प्रारंब किया है आप सब लोग इसका अलाब उठा सकते हैं और आपको specific timing रहेगा जिससे आपको ज़्यादा देर रुखना नहीं पड़ेगा वेटिंग में करवाने का हमारा प्रयास है तथा अगला कारेक्रम हम निश्चित ही हिंदी में करेंगे इस बार भी मैंने हम लोगों ने जैश्रीताई और आराधना जी से अनुरोद किया है कि आधिक से अधिक हिंदी शब्द का इस्तेमाल करें ताकि हमारी जादा से जादा करना चाहूंगी श्रीमती जैश्री ताई भीडे जो आपको गर्भसंसकार के बारे में बताएंगी यह मने शक्ति केंद्रे से जुड़ी हुई है श्रीमती आराधना ताठे या आहार्तता डायेट के बारे में आपको बताएंगी और श्री भचिन दाधा मात्वरकर या य उसे यह करने के लिए महत्वपुर्ण जानकारी प्राप्त होगी आप अच्छा खानपान अच्छा व्यायाम तथा अच्छा मानसिक स्वास्त्य बनाए रख सकेंगे मुझे एक बार फिर आप सब लोगों से अनुरोध करना है कि आप रुपया अपना ध्यान दे बाहर ना निकले क्योंकि नाकपुर में अभी फिलहाल कोरोना की केसिस बहुत ज्यादा बढ़ रही है और गर्भववती महिलाओं को स्पेशली बहुत ज्यादा यह अफेक्ट कर रही है तो मुझे एक बर फिर आप लोगों से अनुरोध करना है कि आप कम से कम किसी के कॉंटाक्ट में आये और अपना खयाल रखें आशा है आप सब हमारा कारेक्रम जरूर एंजॉय करेंगे और मैं अब अपना जैश्री ताइक्स को अनुरोध करती हूं कि अपना कारेक्रम शुरू करें धन्यवाद मा देवी शार्दा का स्तवन करती हूं यादेवी शर्वपूतेश्यु शक्ति रूपेन संस्तिता नमस्तसे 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 नमो नमा मा शार्दा मा यह देवी जो है हमारे बीच में सभशक्ति रूप में है और आज हम इस कारेक्रम में देवी की मात्रो रूप शक्ति है उसे हम यहाँ अभिवादन कर रहे हैं यहाँ उपसिश्यु अभी भावकों का मैं सही दिल से सागत करती हूं मुझे बहुत आनंद हो रहा है कि आज हम इस माध्यम से वेबीनार के माध्यम से जूड रहे हैं सर्वप्रतम मैं डॉक्टर शेंबेकर मैडम तथा शेंबेकर सर और पूरी ओमेगा टीम का तह दिल से अभरी हूँ कि जिनों ने यह फ्लेटफॉर्म हमें उपलब दे किया यह जो वेबीनार का जो मेरा प्रयोग है आज का पहली बार में यहां करब समस्कार के उपर बोल रही हूँ मैं चाहती हूँ कि मैं हिंदी में बात करूँ और I will try I will try मैं हिंदी में बात कर शबहो लेकिन मंत्रू भाषा मुरंज लेकिन अब आखेसे एंे अंहें आपर करती हूं। तो मैं कारेग्रम के शुरू मेन शेक्ती केंद्र के बारे में थोड़ा सा अलपर परिजाय देते हूं, शक्ति केंद्र यह लोड़ारासित एक नॉप गवर्मेंट और्गनाइजेशन है जो गतस साथ सार से काम कर रही है यह 1963 में उन्होंने पहला गर्वा जन्मपुरो गर्वा समस्कार का पहला कारेक्रम किया था तो आप सोच सकते हैं उनकी गर्वा समस्कार के कितनी पिडिया अ ऐसा की कारेक्रमिं हो रहा है यह कारेक्रम आप maar तर्वाय से मूंबयो पूणे में होता है तो मुझे बहुत लग रहा था तक जो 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 अच्छा रहे हो वह वह सब तक कौंचाए और जहां मैं रहती हूं नाकपुर में तो मैं एक क्यूं सब्सक्सराइब आञाए अच इसलिए हमने पिछले साल से यह उपक्रम चालो किया। डॉक्टर शिंबेकर सर ने बहुत इसके लिए प्रोस्तान दिया। इसके कारण हम हर महिने में यह कारेक्रम लास्ट संडे करते है। कि बीच में अभी करोना आ गया। इसकारण हम करोना के कारण मिलने ही पा रहे थे। लेकिन वेबिनार के माध्यम से उन्होंने फिर से प्रोस्ताहित किया और यह कारेक्रम अभी फिर से शुरू हो गया है। तो जन्मपुर्वा मानशक्ति केंद्र क्या है तो वहां पर सिर्फ यह जन्मपुर्वा गर्व संवस्क्र का कारेक्रम नहीं होता। हमारी जो आयू है हमारा जीवन है वहां हर जीवन में हमारे अंधिपरेंट मोड्स आते हैं। जैसे यह जिरो टो नाइन मंस का एक मोड है फिर एक से साथ साल की आयू का एक मोड है। जिसके पैरेंट्स के लिए बहुत ऐसा लगता है कि मेरे बच्चें को कैसे बढ़ा करूंगी। या आठस सोला वलगठ है। ऐसे हर वलगठ के लिए उन्होंने वहां टें से कारेक्रम दिन केह दिन ने के उते हैं। और वहां रहने की खाने की सब्यवस्ता रह थी है। लेकिन अभी ए पूरोमों के करांद्ट यह कारे प्रश्यों आतेिवां नहीं हो रहा है। और येे उनलाइन वहां पर हूहह है। यो ये जो शर्त करUNG तो से एक गंटए का कारेक्रम है। लेकिन ऐसे उनके यहां बहुत कारेक्रम है। ऐक वर्क्शॉप है पूरे दिन का जन्मपूर направ गर्श अंसकार। तो उसमें भी आप सहभाग ले सकते हैं, यदि आपको इस कारेक्रम से ऐसा ऐसी प्रेरणा मेली कि नहीं और ग्यान लेना है, तो यह सब उपलब्द है, पिछले दो मैने में करीबन 500 कपर्स ने ये कारेक्रम ओनलाइन अटेंड किया है, उसके पहले तो बहुत ज्यादा है, ये किन में सिर्फ करोना के करण जो हमारी हमें रीस्टिक्शन्स हूई है, कि हम कहीं जान नी सकते हैं, उनको ग्यान लेने में काफी दिक्कत हो रही है, कि हम लिमिटेड सोरूसे हैं, तो आप आप आँलाइन ये कारेक्रम अटेंड कर सकते हैं, अमने शक्ती की आद्य प्राचिन संस्कृति है रुषी मुनियों और साधियों ने हमें जो जो ग्यान दिया है वह हम दिन बा दिन भूलते जाए लेकिन उनको ही वही ज्ञान को उन्होंने विज्ञान के माध्धम से लोगों के सामने रखने की पूरी पूरी मतलब उन्होंने अपना जीवन उसके लिए दिया उन्हों उनको स्वामी विद्याना नंद को प्यप्तिगत पूजा मान्या नहीं थी और इसलिए उनको उनके आपको कहीं भी चित्र पोटो स्टेचू नहीं मिलेंगे उनका उन्होंने 1993 में प्रकाष समाधिली इसके बावजूद और एक बताना चाहूंगी कि म सब्सक्राशन के लिए आज का अपना जो में विशय एती हूं चाहिद का बीचे है झनलम्पूरोगार्भा संस्कार आभी मैडम ने भी बताया कि संस्कार का मतलब क्या है संस्कार हमोत पहले से हम सोचते आ रहे हैं की संस्कार संस का सुनते अरहे हैं कि क्यों की स्टose मीशे आता है संस्कार शुद्धी करण तो इसका उदारण मैं आपको देती हूं कि जैसे हमने सोचा कि मुझे आज पालक की सबजी बनानी है हम क्या करेंगे बाजर में जाएंगे आज तो बाजर जाने हिस सकते लेकिन यहां से भी ले रहे हैं पालक क्या करेंगे इसको लेने की पॉचिश करेंगी लेकिन के पालक लेते हैं और तुरंँ इसकी सब्जी बनाते हैं नहीं हम क्या करते हैं पालइक लेते हैं उसकी जो डंडीया और हैं जो इस उसको निकाल लेते हैं, हमको अच्छे से अच्छे से पतिया मिले, वह हम देखते हैं, फिर उसको हम दोते हैं, एक बार दोते हैं, दो बार देते हैं, क्योंकि उसका उसमें जो मिट्टी लगी है, वह हम निकाल देते हैं, फिर यह जो सबजी है, यह बनाते हैं, हम यह भी पालक सब्जी उसको उपर जो हम प्रोसेस करते हैं उससे हम सवंसकार करते हैं सवंसकार कि स्वामि विद्यानाननाजी ने जो वैख्या की है वह है गुणों का गुणाकार और दोशों का निप्टारा करना यहां पर हम जो भी जीवन यह धर्ती पर हम जो भी जन्दमा लेते हैं हर एक में गुण भी है और दुरुगुण भी है सदुण और दुरुगुण मिलके हम यहां थे अपको ऐसा कोई भी आन्मी नहीं मिलेगा कि जिसमें सिर्फ सदुण है और एसा भी कोई नहीं मिलेगा उस जिसमें फिर निर्बून something वें और तो यह कॉंबिनेशन ऑप बहुत तो यह हमको क्या करना है कि हमको यह मालू है कि मेरे में क्या अच्छे घूर्ण है मुझे यह भी मॉलोम है कि मेरे में की अजयी अजयder मताती हूं कि जैसे मुझे मालू है कि मुझे यदी में बात कर रहे हूं और किस्सीने मुझे टोक तो मैं तूरंथ क्या करती हूं रियाट करती हूं मुझे अच्छा नहीं लगताक। तो अषलम ए yaptा कि मुझें आफना ईल अञे informações को काम में आओं तो मुझे बहुत सुकून मिलता हैं. मैंने यह देखना चाहिए कि मुझे जिस चीज में आनंद मिलता है वो मैं कैसे करो अभी सवांसकार के बारे में हम जब बात कर रहे थे जन्वापूरों गर्वा सवांसकार के अभी मन्यों की आपको कता सुनाई क्योंकि वो सबको मालू है उसी प्रकार हमारे जो शिवाजी महारास्ते उनकी जो मा जिज्जाओ उन्होंने तो बिल्कुल संकल पर लिया था क्योंकि उस समय जो महाराश्ट्र की परिश्यती पूरे देश की परिश्यती जो थी बहुत ही जो कि यावननी प्रकार का सथा थी और लोगों को पूरा कुछ भी स्वा-तंट्र नहीं था और इतना नहीं था पूरी अत्यचार होते थे सुरक्षित नहीं था तो उन्होंने यह माजज जहूनी यह देखा यह सब परिशिती देखी और उन्होंने महीमन प्रण किया कि नहीं, मैं इस सिती में नहीं रहूंगी, और यहां की जो रयत है, जो प्रजा है, उसको अच्छे से अच्छा कैसा राज्य मिले, ऐसा मैं देखूंगी, और यह राज्य कौन बनाएगा, यह राज्य मेरा पुत्र बनाएगा, और उनके उन्होंने ऐसी आधर्श संकल बना लेके, और उसके उपर उनने प्रयत न गिया, तो हमें मालूम है कि अभी साड़े दिन सो, चार सो साल हो रहे है, लेकिन हमें रादर्श राजा शिवाजी जैसा और कहीं नहीं मिला, उनकी मैनेजमेंट देखो, उनका हर एक व्रक्तित्व का पहलू जो है, जो जो अब्यास की नहीं, यह तो हर मा की शक्ति है, कि वो यह इस प्रकाश से अपने उसे जो चाहिए, वो अपने गर्भा मेश्तीत बच्चे के लिए अपना प्राण करके दे सकती है, तिसरा उधारन मैं देती हूँ आपको, कि वो है मातना पुले का, मातना पुले, जोतिवा पुले, उन पेटा भी जोति के समान तेजस्री हो, बुद्धिमान हो, और इस प्रकार से उनकी जो प्राणतना थी, उस कारण, उनका अपने को भी मातना जोदिवा पुले जैसे महान समाज सुधारक मिले, एक और उधारन देती हो जाकिर उसेन का, आप समने नाम तो सुनाई होगा, य जाकिर उसेन क्या है, कि यह है प्रसिद्ध तबला वादक, तो एक मुलाकत चल रही थी, और उन्होंने किसी ने उनको पुछा, कि आपने कौन से साल में तबला सिखना चालू किया, वो बोले, अरे मैं तो जब पेट के मा के पेट में था, तभी से चालू किया, मेरे पिता जी उनके पिता जी जो ते उस साद अलार खा, वी प्रसिद्ध वादक, तबला वादक थे, तो जब उनके पिता जी जब यह जाकिर उसेन के पेट में थे, तब उनके पेट पर ही तबला के बोल बजाते थे, तो इनका इसका मतलब यह है कि एकदम से जब वो गर्म में है, उसी समय उनका उनको यह तबला बजाने का ग्यान देना चालो हो गया था, तो आपने अभी यह सब यह सुना है, आभी आपको बताया ति गर्वasis का परिणाम कितना सशकत है, कितना ज़्यादा है? कि आपने देखा होगा हम जो जो चीज अच्छी करना चाहते हैं यदि हम पढ़ना चाहते हैं अधि हम कुछ भी अच्छा करना चाहते हैं आपने जो भी पढ़ाई की होगी पहले स्कुल में गए फिर पॉलेजेस में गए और आपने कुछ स्पेशियलाइजेशन किया होगा तो आपने और यदि आप पढ़ रहे हैं बीसी मसी अभी कुछ भी पढ़ रहे हैं आपको एक अधा सब्जेक्ट नहीं समझ में आ रहा है अपने उसके एक्स्ट्राइब लगाई होगी उसके लिए एक्स्ट्राइफर्स किये होंगे लेकिन कोई और अन्या लोग प्रयोग करते हैं तो हम बहुत रूट जाते हैं तो गालिया हम किस से सिखते हैं तो गालिया हमें अपने आप आजाती हैं जो जो चीज ऐसी है कि जो बुरी चीजे हैं हमें उसको नहीं लाने के लिए पिशेश प्रयास करने पड़ते हैं इसलिए हमे अच्छा कुछ करने के लिए अच्छा आना चाहिए उसके लिए और बुरा नहीं आना चाहिए इसके लिए बहुत प्रयत्न करने पड़ते हैं और इसी कारण समस्कारों का महत्तव है अभी आपको अगला पॉइंट लेती हूं कि what is the शक्ति गर्भ की शक्ति क्या है जैसे हमने यह बताया कि गर्भ ले सकता है तो उसकी क्या है गर्भ मंद्रुनी गर्भ क्या है तो एकदम समझ लीजिए कि एक स्पॉम पूश की स्पॉनक सेल और स्त्री की ओवरी से आया हुआ गंड़ पेशी बोलते हैं उसको ओहम से आयो ओहरी पेशी उनका जो जब वो एक दुसरे से मिलती है तो एक गर्भ पेशी तयार होती है और यह गर्भ पेशी बढ़ते बढ़ते नौ मैने में इतनी बढ़ जाती है कि एक पेशी से दो हजार अब्जा करोड इतनी मतलब है या सेल्स बोलते है इतनी कोशी कहां तयार हो जाती है तो क्या सिर्फ यह सिफ बढ़ती रहते है अई दिया गया काम है और वो सेल वो काम पूरा अपने करते रहते हैं सीखती रहती है एक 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 उसको जो क्या बोलेंगे हरे को दिया गया काम वो कोशिका करती रहती है उसमें सम्वेदना है चेतना है शक्ति है कितनी शक्ति है इसका थोड़ा से इसका वजन होगा लेकिन आप लोगों की समझ में इसलिए एकदम ऐसा उदारान रेती हूं कि समझ लीजिए एक ग्राम एक सेल का वजन है एक ग्राम वैसे तो बहुत ही कम है लेकिन आपके समझने के लिए तो यह 9 मेने में जैसे नॉर्मल बच्चे का वजन है अट टाइम आप डिलिवरी इट इस 3 केजी 3 केजी मतलब कितना हो गया 3,000 केजी सरी 3,000 ग्राम मतलब पूरे 9 मेने में कितना हुआ बड़ोतरी एक ग्राम से 3,000 ग्राम मींस कितना 3,000 टाइम्स अब आप देख लिजे अट टाइम आप बड़ कितना वजन है तीन किलो और एक साल बात कितना वजन है एक साल के बच्चे का वजन कितना है तो 7,500 केजी अब एक साल में कितनी बड़ोतरी हुई सिर्फ धाई गुना तो आप समझ सकते हैं कि इसके अंदर गर्भ के अंदर कितनी शक्ति है और वो कहां से इसलिए हम उसके उपर ये देख रहे हैं कि हम उसको कितना से कितना ज्यादा से ज्यादा दे सकते हैं उसकी हम पूरा प्रय इस प्रकार से अभी कोरोना काल में हम मतलब संकट काल ज़र रहा है विछ मनमें प्रकार के वीचार आ रहे हैं लेकिन इस दोरान भी आपके घर में बहुत अच्छी घटना घड़ी ही आपके घर में एक नया जिव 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 ले रहा है तो यह जिव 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 जि रिसर्च क्या कहता है रिसर्च कहता है कि जो जन्म ले रहा है वो ना आपको सुख देने के लिए ना दुख देने के लिए तो इसलिए जन्म ले रहा है क्योंकि he himself wants ये जन्म लेना चाहती है इसलिए वो जन्म ले रहा है इस बारे में Khalil Gibran नाम के एक बहुत अच्छे फिलोसोफिस्ट हो गए तत्व वित्ता हो गए उनकी बहुत अच्छे कवीता है आप सर्च कर लेना बहुत बड़ी कवीता है और बहुत सुन्दर कवीता है जो हमें जीवन की ज्यान देती है जीवन का हमें संक्षप में हम किस प्रकार से उसको देखे उसका ज्यान देती है उसकी चार पंक्तिया मैं आपको सुनाती हूँ कि हमारे बच्चे वो बोलते हैं कि तुम्हारे बच्चे तुम्हारे बच्चे नहीं होते। जीवन को जीने की आशा हुई। इसलिए जन्म लेते हैं। वो आप से जन्म लेते हैं, लेकिन आपके लिए जन्म नहीं लेते हैं, आप उन्हें प्यार दे सकते हैं, लेकिन आप उन्हें अपने विचार नहीं दे सकते हैं, क्योंकि ये पृत्वी तलाब पर आने वाला हर एक जीव, अपनी सतंत्र विचार लेके जन्म लेता है, तो य अपने, स्वतंतього एक्सेट करने और अभी भी जिन्दगी में हाँ जिसको बौड़ा है दी मॉले नहीं है अइसी बात नहीं है हमारा क्या होना चाहिए रोल हमारा रोल हमारा रोल एक मली ज Columb Connie आधिसा भाग रहती है उसमें गार इसमें जो बहुत स sharks कि आइसे पर मोगरे का पूल मोगरे का फूल है उसके उपर जस्वन का फूल चब सुद्व रेक्द मेटाग नहीं लगने देकान क्षा ग्रास वगरे उसको निकाल लेता है, उसी प्रकार, हमें बच्चे को इस तरीके से पढ़ाना है, इस तरीके से उसका संगोपन करना है, उसकी जो बुरी आदत है, वो कैसे कम हो, उसमें अच्छी जो आदत है, हम कैसे डाले, इसके लिए हमारा माबापता बहुत ज़्यादा और ये, आपको ये लग रहा है, सभी जन बोल रहे हैं, कि मा का रोल बहुत बड़ा है, ये तो है, लेकिन सबसे इसमें पिता जी का भी बहुत बड़ा रूम है, क्योंकि इसमें जो पिता जी की जो शक्ति है ना, वो सुप्ता सुरूप से, सुप्ता सुरूप की शक्ति है, और इसил ये, इसलिए दोनों में भी इसमेंदी, जैश्री माँ, आपके साउंard को हanting होए है, इसमें इक एक मिनित हैं, थेए-पित, प्लीज, प्लीज, प्लीको DR 강ाव इसमें, deform के अग्हारी गाता, अभी आ रहा हैं और के इक के इसमेंनाB आपकी भी इतनी जादा वांडिंग उससे रहती है कि हमने जो जो हम बता रहे आपको वो दोनों के लिए है और मैं आप भी कारेक्रम के पहले ही बोलना चाहिए था लेकिन अभी क्लियर कर देती हूं कि मेरे मूँ यदि मेरे से ऐसा शब्द निकलता है बच्चा वीट मिस इट इस नॉट जेंडर बाइस बच्चा याने बच्चा बच्चा पुत्र या पुत्री लड़का या लड़की जो भी हो तो इस प्रकार से आप उसे ले अभी आगे का जो यह है मैं जैसे यह बोल रहे थे हम कि जैसे एक पेशी से 2000 अब जब कोटी की बलता हमारी जो हो गई है तो उसका रेट क्या है मालूँ आपको धाई लाक कोशिका है हर मिनिट में बनती है हमारे जो गर्ब में गर्ब के स्थीत और जिस समय पहली पेशी का पहली जो गर्ब की पेशी बन गई उसे तो में पता ही नहीं चलता हूं कब बनी क्योंकि क्या होता है में कब मालूम पड़ता है जिस समय हमारी पहला मासिक मतलब में यह साइकल जो है हमारी हम गटना होने वाली तब तक आप्को पता चले तब तक पूरे साथ दिन के अंदर इस प्रकार से जो गर्ब हैं जो पूरे जो अबयव है जो पार्ट से बॉड़ी पार्ट वह सब बनकर त्यार रहते इस प्रकार से उसकी प्रगती होती रहती हुआ कंसेप्शं के 14 दिन में पहली निउरॉन मतलब मेंदु की मस्तीष्ट की पहली पेशी तयार हो दिया यह जो है उसका काम वहर नियूरोन पेशी में है एक हजार डेंड्राइट्स भी ब्रांच तो हर एक नियूरोन के पीछे में हजार ब्रांच मेमिन्टों में इतनी सारी सेल्स और यह जितना आपको जो यह जो डेंट्राइट्स का जो है एक ऐसा क्या बोलेंगे इसको नेटवर्क जैसा रहता है और यह नेटवर्क जितना गहरा रहेगा उतनी बच्चे की बुद्धी उसकी शमता ज्यादा से ज्यादा गढ़ी रहेग दे कि धर्डडड कोन से दिन शुरू हो जाती है 22 और 22 दिन से जो दर्डडडड शुरू हो गई तो वह जितनी हमारी आयू है 90-30-100 साल की तब तक यह रुदय का काम निरंतर चलता रहता है दर्डडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड जिवन भर तक हो फेशिया काम करती रहती है और अम यह सिफ इसमें कैसा है मालो है क्या एक इंकी जो हैजितनी भी पेशीया है कोषिटा है ईसमें अर्मेमरी रहती है एक리 मारी और एक्ट्रिसिट। जैसे आपको और उदारण देदू, जैसे आपने बच्पन में साइकल सिखी होगी, आपने स्विमिंग सुखी होगी, तो हम कभी भूलते नहीं हैं, साइकल एक बार सिख गए, तो हमारे वो मेमरी में चला गया, लेकिन आपको ऐसे बोलेगा कि पिछले वीक में थर्स्टे मे में आपकि क्या खाया था, जाने दूजिये, कल सुखर क्या नाश्ता किया था, तब भी हमें याद आता, याद नहीं आता, क्योंकि यह एक short term memory है, एक long term memory है, वैसी है implicit memory है, और explicit memory है, तो जन्मों के पूर्वा में हमारी implicit memory जो है, बहुत अच्छा कार्य करते रहती है, इसल जो जो उसको पड़ाएंगे उसकी जो बैंक है क्योंकि उसको lifelong उसका यूज होने वाली जो बैंक है मेरी की उसमें वो एक और होते जाती है और उसका फाइदा बच्चे को पूरे जीवन बर मिलते रहता है तो अभी जन्मपूरों घर्बाव समस्कार करना है मतलब क्या करना ह है यहाँ पर हम आते हैं का प्रही पयला यह हैं कि हमें हमारे घर्बं सीथ बच्चे का स्वागत करना है अग्दम नैच्षा है आपकिसी के घपर जाते हैं और सामने में आप उन्होंने आपका स्वागत किया बिलकम किया दर्वाजा खुला आईये बैठिये बैठने के लिए जगह दी आपको अच्छा लगेगा हां हां मैं इनके आया हूं उन्हें इच्छा लगा लेकिन एक दम एड़र्स तेया रिवर्स किये आप उनके घर गए अपना समय निकालके गए दर्वाज बेल बजाई दर्वाजा ख इतना हमारे लिए करना मतला हमें थोड़ा सा करना चाहिए आना चाहिए ऐसा ही यह बच्चे का है हम उसका स्वागत करेंगे हमारे बन में उसके प्रती जो भावना है कि हां तू आ रहा है यह उसके तक पहुंचे तो इसके लिए स्वागत कैसी करनी है तो स्वागत करना है प्रार्थना जिए क्या है प्रार्थना मतलब अच्छे विचाव joka चिंतना हमारे मनेशक्ति में इस प्रकार की प्रार्थना उस तक है और यदि आप लोगं को इंट्रेस्ट हो तो यह मैं आपको बाद में बता सकते हुगों वह धोग कर कर vale प्राटना नहीं मिली तो भी हम ममानीमन हमारे पर Librar would be इसकी प्राटना हम सब्सक्राइगे और रोज करना नहीं है उसके लिए एक समेध्समय धोश्चित करते हैं उससे अब बात कर सकते हैं अब बदों जैसे 16 15-15 दिन क्योंकर 7 का है कि हम उसको कुछ अशी बात एक करते रहते हैं कि हम उसके समझ में आएगा कि नहीं है लिखी उसकी समझ में सब και के यह उसका है यह सुच Oh कि बच्चे इस वारी हमारा को समझता है बहुत है इसे कंदके बात करनी है है दूसरा वैंट क्या है === तो हमें दुसरा पॉइंट यह है कि हमें हमरे मापिता जी और हमारे साथ ससुर को रोज प्रَणाम करना है जुकर करना है अभी है कहा की बात आ गई क्यूं करना है आप बोलेंगे हम तो उनके साथ रहते ही क्योंकि आजकर ऐसा हो गया है कि सब जन्द दूसरी दूसरी जगह रहते हैं लेकिन विचारों का बहुत ज्यादा परिणाम हमारे उपर होता है तो आपको क्या करना है अपने मापिता जी को और साथ ससुर को ये बताना है कि मैं आपको इतने बजे नमस्कार करने वाली हूं तो आप उन्हें दोनों नहीं उनको एक समय देंके उस पर आप नमस्कार किजिए ये क्हाइव है कि नमस्कार है कि हम अधियों के प्रती हमारे जो किया है प्रते होते हैं हमारी भारतिय संस्कूति में कृतक गयता का बहुत मात्व है ना नौट अट ओंली मतलब पेरेंट् पूजा करते हैं उसके प्रतिहम होते हैं तो हमको यह यह जो हमारी परमपरा में जो सीख भी है हम इसको हमारे पढ़े प्रति प्रतिवी पुसी पहुचाना चाहते हैं और हम कुरुतक यह जैसे हम इसका बहुत ज्यादा पाइदा हमें मिलने वाला है तिसरा है हम इसमें क्या करना है तो हमको घर्भे संसकार की सीड़ी संगीट क्या है आप ने देखा होगा जब भी कभी मूड नहीं रहता मूड ऑफ रहता है अच्छा दिन नहीं जा रहा है लेकिन हम संगत सुनते और संगीत सुनने से हमारे पूरा ही माहल बदल जाता है हमारा मूर क्राइम चाहिए तो हम बाнос wonderful ou डिटाप अपने मन पसंद सुनिये हुभी सुनिये लेकिन मैं आपको आगरह करूंगी कि मनशक्तिने गर्व संगीतनाम की एक सीड़ी निकाली अभी सीडी तो दूर हो गई क्योंकि आजका सीडी को यूज करता नहीं तो यह एक बना दिये यह गर्वसंगीत की आप तयार है यह मनतरंगा नाम का एक और उसमें आपको यह गर्वसंगीत के अनुसा संजीत Number पूरतीए नो महने का कालावदी है फूरे प्रेंगन रहे गया रहता हैं यह उसकी जो अनल कंप इंग rad led और मांको भी बहुत ज़दा morning witness का और हार्मोनल changes का बहुत changes की बहुत तकलिफ होती रहती है तो इसके लिए उसके अधरिया बढ़ाने हो तूँ इस प्रकासे उसके अंदर संगीत और music का जो हमारे classical music है राग है राग मींस moods और रस हमारे इसमें रस भी है वीरा रस शांती रस नहीर रस इसके आधा पर वो सब बनाया है गया है गायत्री मंत्र भी हमें बहुत शक्ति देता है शक्ति और शांती देने वाला यह मंत्र माननिया सुधिर पड़केजी की आवाज में तीन विविन रागों में तीनों ट्राइमिस्टर में अलग-अलग-अलग-अलग रागों पे बनाया गया है आप जरूर सुनिएगा इस पेसी कैसा उसकी अगरोथ होती है उसका वरणन्द किया है और आज वह 4d के जो अपनी हाय टेक्नॉलोजी है उसमें भी यह सब उन्हों ने जो लिखा है वो सब बराबर पाया गया है तो यह सब जो बच्चे के लिए अच्छा रहेगा उसकी हेल्थ के लिए उसके प्रोथ के लिए वो सब संगीत यहां पे दिया गया है सेकर सेविस्टर में मा को गर्व को कितना अच्छे से वो देख सकती है उस प्रकाल से यह सब उसमें गर्व संगीत में आपको लिए तो आप जरूर सुनेगा इसे सुनना है आप बोलेंगे हां मैं भी खाना बना रही हूं या औ संगीत संगे पिर आपट यह संगे आप जरूर्व जरूरते अउस मेंस्टर की है उस हिसाब से और सभव संगीत बना है इसलिए आप उसके उपर जरूर द्यान दिजेगा, एकदम मामूली कीमत में उपलब्द है और हमें उसका बिल्कुल उपयोग करना चाहिए चौता है कि आपको क्या करना है, चौता कि हमको दिया जो है हम, दिये की जोद्ज है उसमें बहुत शक्ति है यह से मैंने पहले ही बताया आपको जोतिवाव पुलो की माने जो उनसे प्रार्तना की उनका उनका उसका उपयोगा उनका उसका उपयोगा प्रकाश की जो शक्ति है उसमें बहुत ज्यादा शक्ति है प्रकाश में बहुत ज्यादा शक्ति है विचारों का एक दूसरुन तक जाने का वह एक बहुत प्रभावी माद्यम है और हम ये विचार हमारे मन में जो विचार है वह हम गर्भा तक पहुंचने के लिए यदि हम प्रकाश के उपर प्रकाश जोती की उपर ध्यान करते हैं तो उसका बहुत ही ज्यादा आपको मिलने वाला है हैंगे अब मेरा नीक्स्पइंट जो है कि वो जो है हमारे सभाव प्रकार क्या है मानों जब या जिसे कोटी आदमी देखता है अम उसके बाहरी जैसा वह दिखता है उसके उपर जाता ता है कि जैसे कर तbey付 आ welcoming मेरे मा की साइलिह है मां आज मुझे सामने क्या आता है और मेरी मां के बाला है और उनकी आंखे बहुत अच्छी है लंबी चोड़ी डालती है मुझे मराठी पढ़ाती थी और मेरी मां की बहुत अच्छी सहली है लेकिन क्या इतना ही काफी है नहीं फिर मुझे आदाता नहीं नहीं वो बहुत ही दयालू है मेरे पर बहुत त्रेन करती है मुझे मेरी उपर ही नहीं है हमारे क्लास में जितने थी उन सबकी वो बहुत ला उनके चार वीषेस्ता सजीवी की लक्षन है वह चार है जाला है और हर ऊहर निद्रा और में देखें गे पशुपक्षी क्या है अपको भय है किस चीज का भय है कि हमें अमनलब जीना है एदि कोई मेरी उपर ऐसे आपत्यागे कि मेरा मृत्तु होने वाला है तो आई विल ट्राइ माय लेवल बेस्ट कि मैं अपने अपने कुद को कैसे बचाओ यह मेरी इनरं पॉलिटी है इनरं पेरी एक्वार्मे यह मेरी भी जरूरत है एक मानों की भी जरूरत है एक मानों की भी जरूरत है लेकिन इसके अलावा हमें भगवान ने एक बहुत अच्छी शक्ति दी है वह ही विचारों की शक्ति और यह विचारों की शक्ति ही हमें अल्ने प्राणियों से अलग बीभीन न करती है आपने बहुत अच्छा खाना बनाया और अभी माने आवाज दी कि चलो खाना खाने के लिए लेकिन उतने में आपने मेसेज पढ़ा आपके अच्छे फ्रेंड है उनके मीत्र फ्रेंड के पीताजी की मृत्ती हो गई है क्या मुझे खाना जाएगा क्या नहीं लेकिन यदि आ आप देखेंगे गाय चर रही है घास खा रही है उसके वाजों में एक बिल्ली मरके पढ़ी है उसके ऊपर कुछ भरक पढ़ता है क्या नहीं उन्हें भी भगवान ने विचार की शक्ति भी है लेकि इतनी ज्यादा नहीं इतने हमें दिये इसलिए विचारों का हमारे मन प से जाधा सब में प्रभा होता है क्या बोला है बहुत अच्छी कवेट्री हुए उन्हें ने बोला है मन वड़ाय वड़ाय जैसा पिका तला ढूरों किती हाकला हाकला पिरिये तपिका हो रहे है यानि कि यह जो मन है उसको आप कितना भी बोलो कि आरे नहीं मुझे तुम प इचार करने के लिए वह बाद्य करता ही है इसलिए मन को कंट्रोल लाना बहुत बड़ी बात है इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा प्रेयतने करने पड़े बुद्धी तो मस्तिक के देने मस्तिक आपने अपन को मालू है बिलियो क्योंकि अभी CT scan और यह इसमें से मालू ह हो गया की हाँ इसका भी सब मतलब उसका असीत्वा हम लोगोंने मानले किया लेकिन मन का असीत्वा हमें Mm पड़ता है तो मन के उपर यह जो मन का है यह हमारा सभाव बनाता है मन के उपर ओने वाले वीचारों का वीचारों की स्थिति हमारा सभाव बताता है तो मानों कि इसमें चार सभाव है, चार प्रकार मिलेंगे आपको, पहला है भयअ प्रदान, दुसरा है राग प्रदान, या कुरुदा प्रदान बोलेंगे, माराथी में राग बोलते हैं, फिर तीसरा है धार्यवान, और चावता है शांति प्रदान. तो ये भया प्रदानमी इसकिया, जैसे ही मैंने बोला हम हारी चीज को डरते हैं, चोटे रहते हैं तो अंधेरे को डरते हैं, थोड़े बड़े होते हैं तो फिर अभ्यास को डरते हैं, नहीं हम स्टड़ी नहीं चाहते हैं, फिर थोड़े और बड़े हो जाते हैं, नोकरी कर किया है काम या मेरी विप शृतिट गालेंज़ है। तो भाइक ही रहती है। तो हम घ्यान लेंगे उस चीज का तो हमें हमारी ज़ुपरी चली जाती है। जैसे अभी मैंने मुझे मालूमें, दस दिन बार मेरी परिक्षा है, मैंने उसका अभ्यास करूंगी, या पहले से अभ्यास करके रिडियो कहीं, तो मेरे मन की भई की सिथी चली जाती है, दूसरा होता है क्रोध, क्रोध मीन्स क्या, तो हमें बहुत गुस्सा आता है, किसी न चली क्या होता है, कि मैं किसी के उपर जब क्रोध या घुश्य के कारान चिड़ती हूँ, पहले मैं मेरा कुद्फी को प्र首先 टेमपरेशर बढ़ाथी हूँ, यह तेमपरेशर्स बढ़ाती हूँ, तभी मैं किसी की उपर्स आ प्रेशबायों, ति मिताता है, कि एक पताता वो हमारे एक मिनिट के गुष्से में होती है कि इतनी मतलब भी हाव कुंसिडर वियाव को थिंक ओर दिस है ना क्योंकि एनर्जी की चली गई वापस तो आती नहीं पर आप बोलेंगे क्या करना उसके लिए ऐसे गुष्सा नहीं आएंगा तो देखिए आप लोगो सब को माल होएं कि अभी मुझे गुष्सा आने वाला है पहले ही वह सरेंडर कर लिजिए उस परिशिसे से दूर चले जाएंगे सब्जेक्ट बदल दीजिए अमारी मां बोलती थी कि एक से दस तक के सब पाड़े बोलिए 123456789 पिर हम बोलते थी तब भी नहीं गया तो क्या करना मार है मैं आपको यह क्यों बता रहे हूं क्योंकि मैंने आपको जैसे बताया कि हमारे शरीर में जो भावना है उसका हमारे भाट बिट पे बहुत पर पड़ता है अपने देखा होगा जैसे और एक उदारान देती हूं आप स्कोटर पे जा रहे हैं अच्छे 30-30 फिट से जा र लिए रस्ता और क्या हुआ फिर उस तोरान आपकी हार्ट बिट बढ़ गई उसको नॉर्मलाइज होने के लिए आपको दो मिनिट लगेंगे चार मिनिट लएंगे कितनी इंटेंसिटी है आपका सभाव कैसा इसकी पर वो फिर से डिपेंड करता है तो जिस समय आप भय में रहती है या राग में रहते है क्रोध में रहती है आपकी हार्ट बढ़ जाती है और यह केमिकल सिगनल द्वारा आपके शरीर में स्थित वच्चे को समय में आजिता है इसको कुछ समय में नहीं रहा कि किसके कारण हो रहा है क्या हो गया बट ओनली तिंग यू मतलब ग्रोथ हो रही है उसके सामने दो ही ऑप्शन से एक तो ग्रोथ हो गी या वह सहमा हुआ थोड़े दिर तक बढ़ जाएगा उसको जब स्केमिकल सिगनल दारा यह पता चाहता है कि everything is not good वह उस समय उतने समय के लिए थोड़ा सा सहम जाता है उसकी ग्रोथ नहीं होती और फिर जैसे आप काम हो जाएंगी उसका नॉर्मल चालो हो जाता है तो आपको समझना चाहिए कि आपके लिए 10 मिनीट 5 मिनीट कुछ परकने पड़ता लेकिन बच्चे के लिए 280 दीन का ही समय है 9 महीने का ही समय दिया गया है और उसमें यदि हम दिन बर में भी 10-10 देखा है हमारे जमाने मी ब mentor वी कि है मेरे भी बिच्चे को थोड़ा समय कर ता है कि उस दौरान मेरी माना से सिक फिंधू कि ड़ी जो गी जो ग्रोंते बच्चे के ऑग्टकी और 90 पर सेंट पूरी जितने हमें हुरे हमारे मैं लाइप स्टे नमीं हमें शेका चिटना य씨 ह पूरी blueprint हमारे मस्तिक में तयार है in the pregnancy only और इसी लिए हमें हमारा जो 90 पर आपने देखा होगा इक को बच्चा ले लीजिए जिसका जन्दमों होता है उस समय उसकी सीर कितना बड़ा रहता है इन कंपेर टु दाइट बाकि उसकी जो परस्नेरिट है उसके हाथ देखे पाव द लेकिन जो पराणी है उससा नहीं पुरा इता है ले तो यह हमने यह जो भी है जो भी हम कर रहे हैं इसके उपर ध्यान देना चाहिए कि मैं जो करूंगी उसका डायरेक्टली क्या परेना होने वाला है इसलिए हर एक चीज में मुझे पहले उनका ध्यान करना चाहिए कि I will not कि मैंने अच्छे से अच्छा माहूल इसे दे सकूँ और मैं और विननती सभी प्रेगन लेडिस से भी करूंगी अपने को भी अपने उपर अपने मैचिरोटे लाने हैं थोड़े थोड़े चीज के लिए गुस्सा नहीं करना कि और क्री में क्या है तकलिफ कि इसको थोड़ा सा वाइडर से में सोचना चाहिए आगे कि इस ते समů कि उपर इसके उपर कि जिसने जिन्दगी यह पूरा विश्व चालाता है विश्व चालत जो है इश्व है उपर हमें विश्वास रखना है कि यस जो भी मेरे लिए अच्छा होगा वो ही यह करेगा और यह विश्वास के साथ अरे चीज का जो समय आएगा वो समय मुझे जो मिलने वाला है वो मिलकर ही रहेगा हमें अच्छी चीज सोचना है और हमें यह भी देखना है कि हमारे मन में मत्सर की भावना नहीं होने हैं, मत्सर मींज जेलस. जेलस यह ऐसी भावना है जिससे हमारे उपर उसका बहुत ज्यादा विक्रूत परिणाम होता है. और हम सोचेंगे हमें जो मिलना है वो मिलकरी. मुण इसोन को कि मिलना है तो जैसे बताय में आपको अच्छे से अच्छा पढ़ना है अच्छे से अच्छा सुनना है चैज रशी अच्छे बात करने इसके अलमा क्या तर मिलता है को आप आनन जरूर बेखै अभी तर distributor इसमें अमारे मनशक्ति के कुछ पुस्तगे हैं मैं आपको दिखाती हूं कि गर्भा का भावविश्व और यह जन्मपूर्व टिपण और यह भी है यह आपको पूरा सेट भी है इसके अदलत तो यह आप ले सकते हैं और यह जो अनलाइन उनकी जो कारेशाला है वो अनलाइ पूरी साथ गंटे की रहती है और बहुत ज्यादा उसको डिटेल्स में आपको यह पूरा ज्यान में लेगा उसका हमारे हमको किस प्रकार से ब्योग करना है जिससे हमारे आगे आने वाली प्री के उपर उसका अच्छे से अच्छा आप दे सकते हैं क्योंकि हम बाकी तो सिर्था इस चाहिए क्या हमारा बच्चा सिर्थी रहे कि हिल्दी रहे अच्छा अच्छा वीचार करने याला रहे उसमें देश्यप्रेम होhen। रिस्पेट देने वाला रहे और उसमें थोड़ा सा स्पोर्ट cabeça थिंग声 कुलिटी हो 12 हमें इस प्रकार से बारा गुर्ट उसमें चाहते हैं और वह वह मतलब हमको उस प्रकार से सोच हमारी सोच में वह सब लाना चाहिए जो उसके लिए वह प्राइबन हो और एक बात देख लीजे कि जो बच्चा आपके घर में आने वाला हैं उसने तई किया है कि उसके माप को होज होंगे। उसने तइल किया है उसने ये भी तइल किया है कि आप में से इनके पमेना है बच्छा जनन्मत लेता थे 70% फेल्ट्स अरवन शेयरख साथे 25% वातावरं का रश्ज सम्होंग मालूम नहीं. इसके लिए हमें कुछ अच्छी आतवते डागनी है और उसको आगे कैसे और आगे अच्छे अच्छे मतलब किया हम अच्छे कैसे लाएंगी विचाथ तो आप जैसे बहुत पहले हमारे जमानों में होता था आप याज कल बहुत हम दिखता है लेकिन खुल साथ सिट्र का सीम उस समय ऐसा होता था रहो जो होता था है ही बहुत है है मैं अपके पच्छे कि मा बनने वाली हूं तो उसके आप में करे ता निटिश ता या मुझा अबदाव यह आपके निटिंग का रहता था सामानने तो यह जो उससे क्या होता है हमारा मस्तिक उसमें जैसे यह जो कला एंग आर्ट थी वह यह हम करते हैं इसलिए आप अपनी जो भी होई जो इंटिंग है या फिर आपकी चित्रकला है या स्केचेस है या रंगोली डालते हैं जिसमें आपको आनाद मिलता है जरूर कीजिए आपको ऐसा लगता है कि मैं बहुत अच्छा खाना बनाती हूँ आज यह जी बना सकती हूँ उसका आनद लीजिए जो जो आप काम करना चाहते हैं जिससे आप आनद ले सकती है वह आप जरूर कीजिए और यह पूरा आपको जो मिला है नौ मैने का मतलब यह दो आपके लिए आपके पूरी जिंदखी में ओ एक मरन्य जैए तो हमें बहुत बदा देता है। हमें पच्चे को क्या देता है पछ्चा तो पहले, हमें पढ़े दिन से ही हमें मेच्चो बनाता है प्रगलबदा देता है अमार हमको बगवान दियो ये शक्ति है लुझा उना शिलता १ामी residential है जे आज हम एसे एक जंवो देन को ये सकते हैं तो मैं अभी आप सभी को आगे के जो भी अमारी आपके आने वाले जिनों में जो आने बावी परेंट्स है और आपको शुब्रेच्छा देती हूं और हलो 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 जैसलिए हाँ जैश्री माम आपके बाद बोलिया है मुझे डिस्टर्बंस आ रहा है अब ठीक है आरादनमार मुझे रावास काशुना यह सुन्या है यह समाँ मुझे ड्यास हसेन्ड खुर्श्चा बादनमार्चा बास काल बन्यूम् हमाँ मैसरया है पले कंब डिस्टर्बंस शॉत elder भूत इस चीमार्ज कorith enroll हुआ हुआ ह से हुआ हुआ है झाल झाल हलो अरजनातई ढूमने में में परते हैं जोतल्त स्था प्रैइश्ट मेंगि तंद सन्य आ हख़ोधाई हलो हलो हलू गलियाजना भीवे जाते है खना टे कीकुझा में ममें निखका है वह ने चेहरा दीसाइसाथी आता अजून अजून अधा ठीक है तो उड़े समागे सरकुन जा अजून ठीक है एक परफेक्ट ठीक है ना है हाँ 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 तो बताना है अरदनाताई के बारे में आएचली जैशी मैं बोल रहे हैं कि वेट करिये करके दो मिनिट ऑके उनका मैसेज आया है ठीक ठीक अच्छा जिगनेश जी यस माम सब कुछ ठीक है आवाज भी क्लियर है हाँ हाँ यस माम हाँ और आप मेरा नंबर ने किसी ने कुछ क्रेविज अगर आई तो आप मेरा नंबर फॉरवड कर दीजेगा प्रेंटली माम क्योंकि पूरा सेशन में नहीं ले पौंगी हिंदी में टोड़ा एक यह विए तो ठीक है अगई है इस जो आगई गे मेरे आवज तो अभी हमें मेरा वाषण तुमेंने खतम कर दिया अभी में आराधना तई की बारे में बात करती हूं आराजना थी थीक है ना? वह वह जब फूर्ट डुड ला सेशन ठीक है समझल सब्सक्राइब देख घुड चान जले ठीज हूद़ थी तर अध्याथ आपन मी आराजना थी बोलते है की आराजना थी इस मराठी तर दोड़ना रहे आर्या तरा आराधना तरह न यह बेसिकली एमेसीन भायो थेक्नोलजी एत्या आणि त्यान्सा एक उद्यो गुरुवध्योग तैने सालु के ला है कि आप्ले जे परंपरागत जे पदार्त है अपनी हिंदु संस्कूरुट इतले हैं अपने भारता ददे पेतार हो तो ते त्या बनो ता तैंच gaming अणों हम तो अब इसा सी अगर आ था क्यों गर्चुन salam अश्टी जाति होगा है अणि शितन नॉलज्च ऑप शर्ब है टो आज anecdote रहlerin ईमकुंशिकि थो कि टुम्हाला तुम्हारा तुम्हार आटर डेलिवरी ते उपयोग्युत पेड़ेला से अरी यह घाहिंजी जा कार्या शे कार्या यह जेता है अर्टे और ते आरीजिनल पूड जी वैल्ये नैचरल वैल्यू टिकुन आ लोकान-करण्त परस शंगलत पोसी या पद्धातीनी तो आपन जवा एंधर प्रटॉक्स है और बेसिक जाए कि दिन्या नां तूट सब्सक्राइब प्रयातना रता है और आमचे शी ओरन ओमेगा टीम शी जए जान ज़ले खुब चान असा वेक्टिम अर्तम घाला है तरमी आता आरा दना ना मिलनति करते कि ताननी अपलो विवेचन शुरू कराओ धन्यवाद ताई ताई आवाच क्लियर है हो ख्लियर है आनी विव व्यवस्तिता आताँ? व्यवण व्यवस्तिता आता मी माजा म्यूट करते हो हो नमस्कार सर्वा प्रथम मी डॉक्टर चैचेने शेंबेकर सर आच्चा या कारेक्रमात आमंत्रीत केले बदल मना पसुन आभार मानते तसेच या वेबिनार चा माध्य मातून आच्चा कारेक्रमात सहबागी जालेले सर्वा जोडपयान ना तैननी ही पाला तत्वाची वाच्चाल छान एंजोय करावी जोड़न खूपकू शुबेच्चा देते तर गर्भवति स्तुरीचा आहार न्यूट्रीशन डियूरिंग प्रेगननसी या विश्यावर बोलताना मी एक थोड़ा सा तुमसा कॉंसेट क्लियर करूई चिते कि आहार मन्जे फक्त जे तुम्ही ग्रहन करता है जे तुम्ही अन्ना गेता है तेज तुम्चा बाड़ाला पोशका है असा नहीं है तर जे चांगले आचार विचार तुम्ही गेता है तुम्चा मदे जे कही चांगले डोलेली तुम्ही बगता है जया सांगले लोकांचा सहवा साथ तुम्ही रहाना रहात, कि वा रहता आहात, जया सग्यान सा तुम्चा गरभा वर, तुम्चा होना वर बाया वर खुब छान परिणाम होना रहे तर या अनुशंगा नी एक Facebook वर एक छोटा सा थोट वाचना ताला माजा, तो मोला पूप अप्रोप्रियेट वाटला, तो तुम्हाला वाचन दाखोते तुम्चा गरभा वस्पे साथी आने जयाश्री ताइन नी खुब छान शब्दा मदे है आज तुम्हाला सांगित लेला है मी सुद्धा जयेश्री ताइनका सेशन खुब एंजोय केला, अगधी छान आएकला पहले पसुंच शेवट कुरेंता तर थोड़क्यात जहुँआ आपन न्यूट्रीशन वर बोलायला जातो तुम्चा गरभातिल बाड ये तैचा परिपूर्ण पोश्टना साथी सर्वस्वी तुम्चा वरत मंजे आई वरत अवलंबूर्ण नस्त तुम्वे गरभावतिस्त्री ने निश्चीतत तीचा आहरा कडे विशेश लक्ष दैला पैजे गरभावतिस्त्री चा आहर हा सात्विक आणे पोश्टिक असावा तसेच गरभावतिस्त्री ने एक गोष्ट कायम लक्षा थिवाविती अशी की आपला आहर घेतान ना तीने प्रसंद्ना आणे आनंदी रहले पैजे या आहरातूल माझा बायाची शक्ति आने बुद्धि वाडना रहे माझा बायाचा सर्वांगेन विकास होना रहे हाच विचार गरभावतिस्त्री ने आपले मनात आहर घेतान ना केला पैजे आता गर्भवतिस्ते निया पोश्टी काहर गेतला पाईजे मंझे निमका काय केला पाईजे तर गर्भवस्ता मंझे कही कोंता आजार नहीं हाई डिसीज नहीं है ज़से जैसी तैन में सांगितला की खर पाईला तर तो एक उत्सवा है मंझे आता है या कोरोना कायात सुद्धा जर तुम्चा घरी बाई एना रहे तो घरा तानन्दाच वाता वरना से तर तो उत्सवास तुम्ही साग्रा केला पाईजे डिसीज न नाव मईने साथी तुम्हाला खूब कही तुम्चा डायेट मदे उलता पालत करेची नहीं है आणी स्वाता वर वेगवेगे प्रयोग तर अजिबनत करेची नहीं है आपने लहान पण आपसुन जो आहर घेत लेला अस्तो, आपने आई नी जो स्वेंपक अपलेला करूं खाउ घात लेला अस्तो, तैची अपले टेस्ट देवलप जर लेली अस्ते, आणि तोच अपलेला आवडत अस्तो, तर तैटले तैट सग्यात आनंदाची गुष्ट ही आपला जे पारमपारिक महराश्रियन जेवन आहे, मन जे वरण भाट भाजी, एखादी पाले भाजी कि महां एखादी फोय भाजी, तैचानन तर पोई की महां भाकरी, कोशिमबिर की महां सालर्ड, एखादी कोरडी चतनी, आपन जवसाची, तिराची, कराची कुणती ही गरी लाव लेला ताजा दहाचा ताक आने घरी के लेला एखादा कोणता ही गोडपदार था शिरा असु देथ खीर असु देथ लाड़ू असु देथ तर हाजो आहरा है हाँ परिपुर्ण संतुली पोष्टिक आने साथवी काहरा है जर तुम्ही या आहराचा अन्नु करण करता चाल तर तुम्हाला वीशेश अन्खी काही ही करने ची गरज नहीं है तुम्ही तुम्ही तुम्च्या पोष्टिक आहरातनियम पाय लेला है फक्तम भी तुम्हाला थोड़ आशा सूचना देथ ही यहाद बैलन्स डायेट ला तुम्ही वेरीड का सब बनने उशकता मि जितक्या फटाला तुम्ही चवी डियाल या घर्भावस्टे चा दर्में तैया नैच्रली तुम्हादा परंतो ही पोष्टना रहे आणि पूरे तुम्हा बाराला पन यह सगया गश्टि खाने ची सवय लागना रहे जर तुम्ही तुम्हाद घराचा विचार केला तर प् पोहे जाले, मुर्मूरे जाले, भाद जाला, हात आंदूलाचा आस्तू। आफ्फे जे कर्दान्या साथ मोडाले लेत, तैणची उसर, यहाँ प्रकारे वेग्वेग्या डाले तुमी अहारा मदे ठेवा, सीजनल सब्बे वेग्वेग्या रंगाचे फऴा आने भाजय आहारा थ्थेवा, जर पाले भाजय आपन बगित लेया, तर मेथी आने पालक यह नचा वरत अपला जास्त करूं विशेश भरस्तो परन्त यह वेची रिक्तपन पाले मज़ा आहेत। शेपुची भाजी अस्ते, गोईची भाजी अस्ते, अमबडी ची भाजी अस्ते, शेवगयाचा पाननांची भाजी तुमी करू शक्ता, राजगीरा, लालमाट। यह नचा त्रास होतो, तर अश्यावळी स्वताला अजिबात त्रास करूं धियू नका, कि माज़ा पोटात इतके इतके अप्रमाणात, अमुक, अमुक, इतके गेलत पाईजे। कारण ते तुम्हाला जानार नाही है, आणी घी फेज लवकरत निगुन जानार है, त्यामाई स्वताला शांता ठेवा, दर दोन ते चीन तासन्नी तुम्हाला जे खावचा वाटे, ते थोड़ा-थोड़ा खाणाचा प्रयत्न करा, आणी मुक्खे मनजे स्वताला घरी के लेला ताज़त ताक, कोकम सर्बत, लिंबू पारी, शाहायचा पारी, शोपेचा सर्बत, हे तुम्ही घेत रहा, जेने करून तुम्हाला ठकवा जानार नाही है, आता पुर्जा मुद्धा है बैलन्स डायेट, आजकाल आपन सग्गे जिदके अवेर जाले लेला ह अजके बैलन्स डायेट मुझे खाहे सग्गे अना महीती है, जा आहारा तुम्हाला कार्बोहाईडरेट्स, प्रोटीन, फैक्स, बिटैमिन, मिनरल्स और फाइगर में तो डायेट मुझे बैलन्स डायेट, तर तर तुम्हाला ग्यायचा से, परन्तु गरभा अवस्ते चा काही काही न्यूट्रियंट विशेश महत्वाची आहे, तर तर तुम्हाला थोड़कया आत्माहीती देते, तर सग्यात पहला महत्वा तो जे न्यूट्रियंट आहे, ते मन जे फोलिक असिर, कि वहाँ फोलेट, जर तुम्हीं प्रेग्ननसी प्लान कराई ची आहे, मरुन गैनेकलोजिस्ट कड़े गेलात, तर कॉंसेप्शन चा अधी पास उनस तुम्हाला फोलिक असिर ची ए गोली ली हों देता, तर ह्या फोलिक असिर सग्वावती स्प्री चाहारात महत्वा या साथी आहे, कि याच्या नियमित से बना मुए, जे निूरल ट्यूग डिफेक् जन्मा ताहाद बाला चा ब्रेन अनिस्पाइनल कॉड मोडे कोर्ते ही डिकेट्स निर्मान होत नहीं बाया सुद्रूर जन्माला यता, तर फोलिक असिर तुम्हाला कशा कशातन में नारा, तर दिटरी सोर्सेश अपोलिक असिर अर अल ग्रेंस, अल होल पलसेश, अल ग्री रिक ए्टेंट अरौन मोटर्वाटा सं निट्रीरेंट अग्तेंट अन्सिर तुम्हाला ज्य्य थीन अफ्रोपल्वाल जेग्वारया को और तुम्हाला उट्री और उल पलसेश प पारंपारिक पदार्ता है सातु यहांता आहरात्समाविश्करा हाँ प्रथिनांसा प्रोटिन सा खुपतांगला सोर्षा है आणि एक छोटिशी टीप में तुम्हाला देते कि आपला जो रेग्युलर सातु आहे तैचा मदे आपन गहु आने फुटाने कि वहां भाद मेला आवास त्या आवापर तो तैंचा जोडिला तुम्ही मखाने बदाम अक्रोड खारकेची पूर ते सगा टाकून फोर्टिफाइड सातु घर चा घरी प्रेग्ननसी प्रोटिन प्रेंग तुम्ही बनाऊं ठेऊ शकता आणि जेमा मदला व्यास सभी तरी तुम्हाला है जर एक जर्नाइन असे 220 जोडियृ ऐडरा मा थे आधमया मदला टाकर चिवार्य परुट रिखेची आधार कराई तुम्हाला क्या हैसिता है तर दूद तुम्हाला घ्याचत आहे, no doubt, आणि दूधा कैल्शियम चा सोर्स आहे, रोज एक ग्लास दूध घ्या, जमलेस तेचाथ शतावरी पाउडर टाकून घेदलाथ, आणकी उत्तां, परन्तु एक समझ तुम्ही तुम्हाला सांगते, तो मन्जे रागी, नाच्रनी, जाला पन फिंगर मिलेट मन्टो, तर फिंगर मिलेट है, 344 mg of calcium in per 100 g, तर नाच्रनी चा आवरजून तुम्हाला आहराथ समावेश करा, नाच्रनी ची खीर घ्या, अंबील घ्या, लाडू करा, भाकरी करा, ठाली पिठन मते घाला, धिरडी करा, वेगवेगा पद्धती मी नाच्रनी चाला तुमी समावेश करा, अचे अंतर ता जो दुरलक्षित सोर चाने केल्शियम चा, तो मर्जे शेवगा, मोरिंगा लिव, लाव यू नो, दिस इस सूपर फ्री, सूपर फूर्ट काल, मोरिंगा, आणी आपन फक्त शेंगान ची भाजी अधात मधात करी तर कमी लोका है, जे शेवगाचा पानांचा पन आहरात वापर करता, आणी गर्भवति स्त्रियान साथी तर अतिशे उत्तमा है, तुमीची कोवी पाने अस्तर शेवगाचा जाड़ाची, तैची मेथी चा भाजी सार की मिर्चा खुडी भाजी करूं भी हू शकता, जोनका कर खालू शकता, ठाली पिठान मदे, धिरडान मदे घालू शकता, इनफेक्ट, होथिम बिर जाश्टि आपन प्रत्तेक दीश मदे वापर तू, तशी मुधभर शेवगाची पाने तुमी तुम्ही तुम्हा लावाटे, तैट्या डीश मदे तुम्हा प्रहत्न करा, आणी या वेबिनर ला जो उपस्ती तहेत चगे बाबालोक, तैनना एक सुचना दिव इच्छी ते, अना ऐसे पावसळयाचे दीवस है, एक छोटा से शेवगेच रोपता आणा, आणी आवर्जून तुम्ही तुम्हा घरी लावा, जर तुम्हा स्वतंत्र बढ़ठा गर असे तर अंगनात की मां परसदारी लावा, जर फ्लैक मदे रहाता साल तुम्ही ता एका मोठा कुंडित पण शेवगा छान ब्रोव तो, आणी निदान पानान साथी वर्च्या कोले पाना खुडत राएचे, तैच्या साथी तुम्ही तो मेंटेन करू शबता, आणी यहा निन त्यादृष्टी नी विचार कराई छोटा रोप्ता नक्की आनून तुम्चा घरी लागा आता केल्शियम चा जोडी नी जे महतवाद सा विटेमिन आहे तेमान चे विटेमिन D and the natural source of vitamin D is sunlight which is available in ample amount for all of us so pregnant lathes to sit in the black practice 15 to 20 minutes या वेती रिक्ता जे dietary sources सा हेत विटेमिन D चे तेमान जे एक, fatty fish आनि मश्रूम्स मश्रूम्स मदे सुग्धा विटेमिन D असता एक्जरसाइट चा पण खुब महतवा है केल्शियम आने चे absorption साथी तर आता सचीन दादा एक्जर्साइट तुम्हाला एक्जरसाइट तो महतवा आने जे आसे तेमाहिती देती देती दूसरा आने की एक्जो महतवा चा न्यूटेंट है तो मंजे लोह आयन आने मला वाट ते लोहाचा महतवा मी तुम्हाला सांगाला नको थर्ड ट्राइमिस्टर मदे जवा-जवा दुप्ती ने रिक्वार्मेंट वारते आने लेक्वार ठाहुट वार्मेन जवार्मे ने जवार्मेट आने मेंट अल्रेजरी प्राइमिस्टर मुझा तुम्हाला रिक्ष त र्देटी तुम्हाला विच्णर काहष। black raisins, wheat root, pomegranate, apples, all green leafy vegetables are rich in iron. For iron absorption, vitamin C is essential. So, you must include one citrus fruit in your diet during pregnancy. So, when the season is available, it is available in your diet. So, you can also use omega-3 fatty acids as well as omega-3 fatty acids. सब्सक्राइब बिंगा वावस्टेथ होती है लोगती अनन नाहीं है इसे सोर्सेजका अब गड़ी आपन्या सर्साइब प्रमानाथ होता जवसाची कोरडी सटनी तुमीचा मेनया पसंतरी निदानकारन तीन मेने आपन्याइब नहीं अधर यह नहीं नहीं दो खाव मैने पस युट्रा अवर्जुन टाठाट कुमि एक चमचा बर जावसा ची चट्नी आवरत नसे सेंगे तर दोनीवेच जवड़ा नंतर जावसा का मुखवास गया चमचा चमचा बर तर तर तुम्हाला नक्की फाया दहुई आनि बारेश अंतर बायाचे जन्मान अंतर मूर्स्विंग सा पोस्टपाटम डिप्रेशन सा तरास होतो तर ओमेगा-3 fatty acid प्रमाण तुम्चा हाराथ वेवस्टी तसे तर बर्या चांशी तो त्राविश करू शकता आणि बाकी चे जे सोर्से साहते में जे फीश मदू सुधा तुम्हाला ओमेगा-3 fatty acid में तो तुम्ही नॉन-vegetarian असाल तर तैसा डायेट मदे तुम्ही सामाविश करू शकता यान अंतर सा महत्वाचे मनचे फाइबर फाइबर कड़े अजिबात दुर्लक्ष करू नका प्रेगनसी मदे कॉंस्टिपेशन सा तरास हा खूप कॉमन अस्तो आणि त्याला जर अपन लाइट लीगे प्लतों कंसिस्टन्ट रहला तर मक पूरे पाइल्स अनी फीशल सरके कॉंप्लिकेशन्स होता त्यामुए फाइबर तुम्चे आहारात असलत पाइजे जी संपूर्ण साला सहिट्ची धन्या है कोंड़ा सहिट्ची तैंचा मदून तुम तुम्हाला फाइबर मेंत सैग्या सीजनल वेजुटेबल्स आनी फ्रूट्स तुम्हारात गया तैचर तुम्हाला फाइबर मेंत आता सध्य है कॉरोना संक्रम्राला चे कालत एक काईजी अवस्य अभश्य जया कि बावत wreck अडतों गया तार हशे ,ежाहन ला जीस याचान अंतर मज़े आहारा जे न्यूट्रियंट्स वर्दल में तुम्हाला महीती दिली आता आहार घेतान ना आहारा संबंधी आपन मुझे दो ग्रहन करतो तेमा आपन काय केला पैजे तर सद्ध्या जो सगया तो मोठा इश्वा है तो है मोबाईल चा आपन जर मोबाईल अनि प्रसंदा चित्ता ने तुम्ही जेवन करा आता है कोरोना संक्रमाना चा कालत अपने अपनी प्रतिकार शक्ति वाड़ोने किती महत्वाची आहे तर है दुष्टी ने एक छोटा सा मुद्धा मिमाणडू इच्छी ते कि रासाइनी क्षेती जी आहे ती पर्या दुष्टिने ही फार घातक है, तर आता तुम्ही होनारे पैरेंट साहा, मुझे, आई बाबा होना रहा है तुम्हे पुर्चा पीडी चाही दुष्टिने तुम्ही हाँ विचार गेला पए जी कि आपला पर्यावरण ही राखाचा है और आपला अरोग्य ही आपलेला राखा प्रतिकाल शक्ति वाड़ाला नकीस मदत हुए तसे आता कोरोना कालात सानिटाइजेशन लाही खुप अनन्य साधारन महत्वप आपके जाला है, मजे अगदी बुस-बुस बाजार जालेला है जीते थीते सानिटाइजर्स, साब्ण, डिसिंफेक्टन्स यहांचा लोको ख खुप यहाचा अथी प्रमाणात वापर करताते है, मी असमनत नहीं है कि अची आवशक्ता नाही है, आवशक्ता आहे, पन गरजे पूर्ताच गर्भवतिस्त्री ने यहाचा उप्योग करावा, तेचा अथी रेकी वापर करू नका, आरी शक्यतो घरी स्वताचा आरुग ताला, धुम्रपाण आणी मध्यपाण करने यह गर्भवतिस्त्री ने तसेज, मजे होनारे बाबालोकान नी, दोगान नी पन यहाचा गोश्टिन पसुन, दूर रहला पाईजे, तैचा नंतर, अनाईसेच आता आपलेला बाहर जाउन खानेची, रेस्टोरेंट्स मदे, होटेलिंग करनेची सवय, हाच चार पास मेनात, अतीशे सग्यांची तूपला तरकी जलिया, कोरोना काला मदे, तर मी मनेल की एक चांगली सुरूआता है, ती सवय अशिच कायम ठेवा, घर्चा ताज अनना गर्भवतिनी घेतला, खुपत चांगला है, और शिर अनना शक तुम्हाला तुमचे पूर्वायचे तुस्तात, आने गर्भवतिस्प्री ने आपने कोंठे ही इच्छा दाबू ठेवायचे नस्तात, तर तुम्ही घरी करा, हेल्दी चाट तुम्ही घरी करूंगी हो शक्ता, जशी स्प्रावथ ची भेला है, कौन चाट आहे, इच्छान पदार का, इच्छा दाब्वेस, वन फीन अबाह्यचे तुम्ही घरी ता लेले पटाटे वड़े, किमाप पकोडे ही घरी करूंगी हो शक्ता, पावगाजी, बर्गर, सैंडवीचे तुम्ही घरी करूंग कहा, खा, डाट विल बावधियर ओक्षिन, फब्दै तुम्हाला थोड़के आत्माहिती दिली आता थोड़ू से मला हे गरभावस्ते चा दर्म्यान सा आहाराचा सेशन है मुरुन थोड़ा पौटूंबी ख्वाथा वर्णा बदल मला थोड़ू से तुम्हाला सांगाई चाहे कि जर तुम्हा लख्या हाथ कि तुम्चा घरी तुम्हाला आउड़ी नीजाए खाव गलता है तुम्हाला दोहाय को रोता है तर तैंचा प्रती तुम्ही खुरूतद्म्हता नकी वर्टकरा बीद्रेटफूल एप्रिशेट देर एफर्ट्स गरतली मोठी मंड़ी तुम्हाला सूचना अपन डेटिल गरभावस्ते तु युका सथी गरम पदारथा खाव नोको, पपय खाई ची नहीं, अननस खाई ची नहीं, आंवे चासी सीजन अथा तुम्हाली आमभा आउड़त अस्ता पन आई क्यमा सस्तवे में आंबादा खाव नोको, तो तुम्हाला संगित लेला अश्ता आई कि लाए तुम्हाला आणि तेन्सों सहकारिया हे तुम्हाला लाख मोलाचे थरता। आणि धरातिल वातावरण तर परस पर जिवायाचे असेल, खेल में असेल। तर होनारा बायाचे संगोपनावर्ताचा खुपस छान इफेक्ट होतो। छान सकारातनों परिणाम होतो। तेचा मुए तुम्हाला विशेश काजी घाएचे कि काउटूंबिक वातावरण जिवायाचे थेवा सग्याची कुपस चांगले रिलेशन तुम्हें लेंटेन करा। जैश्वीताई अहार आचा कई सूपला एका माचे चानी? अला, अला सगरताई? सगर मुद्धे आले? सगर आला, आटा थोड़ा थोड़ा? ब्रेस्ट फिडिंग वर्टाई? तनपाना वर संक फोड़ा? ब्रेस्ट फिडिंग वर्टाई? ठीक है. आणि आटा अत्यन्त महत्वाता जो विशेया है, तो मंजे मजे माजे दुरुष्ट नीतरी हा विशेफार महत्वाचा है, प्रिपेर यॉर्सेल्फ फोर ब्रेस्ट फिडिंग, स्थनपाना सथी तुमची शारिरिक आणि मानसीक तयारी करा। जे पहले एक हजार दिवसस्ताद बाडाचा आईश्यत ले, फर्स वन थाउजन देज इन यूर बेबीस लाइफ, आणि याचा मदे आईचा दुधाचा फारस महत्वाचा वाटा है, आईचा दूध है बाडाचा थी अम्रूत है, ही खोश्ट तुम्ही सतत तुमचा मनावर बिंबा, आणि बर्याजनान दावाट्टा की ब्रेस्ट्फिडिंग ये इतकिक शुल्लक आणि यगदी छोटुशी खोश्टा है, याचे तो मजी विचार करना सरक काया है, ही तो अतिशे नैसर्गीक प्रक्रिया है आणि ती हो ही खोश्ट तुम्ही जन्मान अंतर, आणि तुम्हा सपोर्ट तीला खुब महत्वाचा आसतो, आणि डिलेवरीन अंतर स्वता आई है कांडिशन मदे नस्तेच खरोपायला तर की या सगय गोश्टिन कडे लक्षदे, आणि तुम्ही मनाल की बायाचे जन्मान अंतर, आम ब्रेस्ट्फिडिंग सुररीत होत नहीं, कारण पहले जे 15 दिवस असता, ब्रेस्ट्फिडिंग एस्टेबलीश होता तेमा, मंजे आई आई आणि बाय दो घंडा पणिया गोश्टिची सवय नस्ते, ती सवय भायला थोड़ा सा वेल आगतो, याचे बाकी चे लोकांची होता होता है, आणि बाया चे जन्मान उंतरता जो पहिलाता आता तुस्तो, फर्स्ट आर इत कॉल्ड एत गोल्डन आर, तेमाच जर बायाला आई चे छाती शी लावला, तर तैचा खुपच ब्रेस्ट्फिडिंग वर सकारात्मग परिणाम उतो, आणि मिस्कंसेप्शन आ अंगेल कि नो डब्बा फूर फॉर फॉर यॉर बेबी, से नो तु डब्बा, तुम्ही सग्यान ना सांगा कि पहले तीन दिवस थोड़ा दूद हेता, पन ते ते उरस थोड़ा दूद बायाला पुर्त, एंड इन फुल्टम बेबीज, मंजे जा बायान नी पुरुन दि प्रसुती होते, त्या बायान ना अजिबात वर्चा दूद देनेची गरज नसते, उलट यहाचा मुले आपन डिले करतो ब्रेस्ट फिडिंग साथी, और बायाला ते वर्चा दूद्दाची सवय लागूं जाते, तर यहाचा वर आवर्ज मुन तुम्ही नक्की विचार टू, तो मी कदी ही तुमचे शंका मुला विचारू शकता, शांतते ने, आणि थोड़ोसा आहरा बदली सांगते गरभवतिस्ती चा, उसा मी प्रेग्नेंसी चा दर मेनी सांगितला की कोंटा मैजिक फॉर्मिला नसतो, तासथ डिलेवरीचा अंतर पन कही मैजिक फॉर्मि आपने महाराश्रात पद्धत आहे, आपन आलीवाणी नारवाचे लाडू करून देतो, तर हे नुस्त ब्रेस्ट्फिडिंग ला सपोर्ट करता हे फूर्ट असनी ये, आईची तब्बेत पन चांगला राखता, दोनी पन गोश्टिया है तैचे तुन, तर आलीवाचे ल द्धामदे वापर करा, आणि जे सग्लया ग्रीन लिफी वेजिटेबल साहेत, जे फळभाजा आहेत, मुझे सवफेर आहर तुम्हाला डिलिवरी नंतर पन घ्याइचा है, आणि सग्लयात महत्वाचे एक लक्षा ठीवा, कि यूर बेबी इस यूर बेस्ट ग्यालेक्ट तुम्हा बाळाला तुम्ही जितक्या लवकर जवल घ्याल स्थन पाना साथी, डिलेवरी चान अनतर, तीतक चांगलया प्रमानात तुम्हाला दूधेल, आणि ब्रेस्ट फिडिंग खुब चांगलया प्रकारे एस्टैबलिश होई, एकदा पंध्रा दिवस पहला महिना निगुन गिला कि नंतर अडचनी एत नहीत, ब्रेस्ट फिडिंग मदे, जाही कोंटा अडचनी एत आतना, त्या पहलाच महिना तेता, आणि बरेश्चा लोकांना प्रॉपर नॉलेज नसले मुए, अमुलानना वर्च दूद लावावला लापत, तो हे अजिबात तुम् एजुकेट यॉरसेल्फ अबाउट ब्रेस्ट फिडिंग डूरिंग प्रेग्ननसी इटसेल, आतास तुम्ही वाचा, आजकाल अपलेले इतके चांगले सोर्सेस मंजे गूगल वर आपन सब्वा सर्च करू शकतो, आणि छान महीती तुम्ही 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 आपनों इस पमकाना कैसएच करते हो हुआएअ तुम्ही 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 मगा अभोचईर अञ्दे युआ्ड़ मात NXT कि अज़ोगें शवें शवाचा, यूरेज वह प्रेंग सब्सक्षान पार्ण्छाक हो जगांदी किमोंडिकांदीर मोगा प्टेयरs आवाज शक्ता घले लिया है, बना कहीं प्रेटरिश्यां समता सो होता है, कि मोबाइस मुए चुर्वाती चाड़ा मदे आपन अगदी जेवाब बार होता होता है, अभी अन्दन करता ला अपलेला, आपन कुपदा फोन जेतो, तो ते जर आपना अवाड कुछे कलो, तो सबस्क्राइब के लागरा मदेटर अपले वानतपान अंतर अपलेगा प्ले तो देना करता, तो तो घातक तरता, तो तुमी सगयानी सम्झायाएच वर्थी वीचार गेला, तो तो आपलेगा ऑला सग्याना आईच अपलेशा बढ़ाना, खंच आएच दूद उपवलभज सब्सक्राइब हाँ देखिए सीजन कौन सा है यह पहले आप देखिए और जनरल यह आपको केला खिलाना है तो चार बजे के पहले बीफोर फोर ओक्लॉक इविनिंग में या रात में आप केला मत खिलाइए ठीक है इन फेक्ट केला बहुत अच्छा है बच्चों के लिए छे मैने के बाद से ही आप खिलाना शुरू कर सकते हैं और बच्चे को अगर कफ है तो ही सिर्फ आप केला थोड़ा रेक्ट किजिए बाकी तो आप डेली खिला सकते हैं नो प्रॉब्लम ठीक है मैं फिर हम अभी आगे बढ़ सकते हैं नाइए एक्चुली इस आरा दना तैंचा प्रुष्ण असा है की एक मिनिटा में वाचुन्दा को थे तैंचा प्रुष्ण असा है हां आट अने नुव महिना मद्दे रोज केल खाव नए बाला कफ होतो खोर रहे का खोर रहे का अधिया गर्भावतिनी खाई सकी नहीं अदेताओ नाइब गर्भावतिनी खाला तरी सालता हां थे यह ओंहो है एक या निषट पाया है की संद्रब खावनुका to me रातरी खावना का आदी माला स्वत्तर आप को मत खाईये अजिब खाय एंद और रात पो मत खाईये अऑग रात को मत काईये मा, मा, तूप कदी काई चो? तूप जेवणान तस घ्या तुमी, दोन चम्चे तूप तुम्चे आहारात असल पाईजी जेवणात तुमी आपन चासा वरण भातावर घेतो, वरणात घेतो आणि तुमी इन बिट्विन काई लाड़ू अगर खाता साल तैचा तुने तूप तुम्चे पोड़ता माम, यूजूली आमी दुजा मदे तूप घारून आपी तस्तो तरते चालेल का चालेल, फट्वाटी शेजास से तुप घालो नका, एक ग्लास मदे एक समचा भरस तूप घाला चालेल दुधात घेतो, खतावर याणी तूप एकत्र घेतला दुधात तरी चालेल माम, फिर हम अब सेशन कंटिन्यू करते हैं, फिर जो बाकी क्वेरीज है वो एंड में सॉल्व करेंगे, हाँ जी, ओके माम तो अभी लास्ट सेशन में आते हैं, कारेकरम के, आरवदना ताई के, या और किसी को भी प्वेशन रहेंगे, तो हम लास्ट में लेंगे, वदी टाइम परमिट हमें, और अभी हम आगे के कारेकरम के पार्ट में आ रहे हैं, यह है योगासन और प्राणायाम के बारे में, जैसे हमने अभी जर्चा की, हमारे रोज के आहर में क्या-क्या खाना चाहिए, वैसे मन क जो आहर है, वो है वीचार, और वीचार कैसे अच्छे हो, यह हम जैसे शुरू से बोल रहे है, कि हमारे वीचार अच्छे होने चाहिए, हमने पॉजिटिविटी से सोचना चाहिए, अर चीज को हम निगेटिव जो हता है उसको बाहर कर देना चाहिए, लिकिन वाट इस प्रोसीजर कि हमारे पास कुछ निगेटिव थॉट्स आये ही नहीं, हम से पॉजिटिविटी इसे कैसे देखे, तो हमारे लिए यह बहुत सुलब इसका उपाय है, हमारे भारत की यह देन है, कि यहां योगासन और प्राणायाम हमने पूरे जगत को ही दिया है, कि जुन को हम पूरा इंटर्नेशनल लोगाडे बनाते हैं, और बाकी दोगों ने भी इसका महत्व जाना है, तो यह प्राणायाम और योगा, यह हम यदि रोज करते हैं, तो इससे हमारे सब मनलब बहुत ही हमें यह लापतायक है, और यह आपको इसके बारे में गार्डन्स देने हैं श्रीयूत सुचिन दादा मातुरकर, जो एक योग गुरु है, उनको यह आपके साथ समध करेंगे, यह जो मातुरकर दादा है, उनका बहुत पहले से प्याशन था, योगा संथा, वैसे तो वो एक गवर सेंटर गवर्मेंट है, गवर्मेंट ऑफिसर, अकांट ऑफिसर है सेंटर गवर्मेंट में, और लेकिन पच्चिस साल से वो यह इस चेस्तर में है, उन्होंने अपने पैशन को फुल्फिल करने हैं तो, एक संस्ता का भी निर्वान किया है, सुट्वशान की समाधा में, और इस संस्ता के तहत, वो बहुत उन्होंने कैंप्स लिए है, लोग सब्सक्राइब करने हैं तो, आज मैं उनको यहां पर आमंत्रित करती हूं, शुकर शान्ती समाधान के सचिन दादा मातुर कर, तो वो के यह जो योगासन करके, हमें जो शान्ती मिलने वाली है, यदि आप जरूर करेंगे, तो उसका आपको जरूर पायदा निलेगा, तो म आवि सचिं दादा का मंत्रित करती ह। चला बढ़ी हैं चलिए सभी को नमस्ते सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूंगा डॉक्टर शेंबेकर जी को कि उन्होंने मुझे यह आउसर दिया कि यहां पर आके कुछ मैं योगा आप लोगों को बता सकूं उसके साथ साथ जैश्रीताई भेडे जी ने यह बहुत ही सुन्दर मारगदर्शन किया है गर्बसंस्कार के उपर उसके साथ साथ आरदनाताई ने आहार के उपर और ब्रेस्ट फीडिंग के उपर भी बहुत सुन्दर बताया गया है उसके साथ साथ जिगनेश जी बहुत अ अच्छे से सुन पा रहे हैं या कर पा रहे हैं कुछ पॉइंट शुरुवात होने के पहले में बता देना चाहता हूं कि सबसे पहले तो यह योग और आसन या प्राणायम जो भी है यह सिर्फ लेडिस के लिए नहीं है यह उनके लिए तो है ही स्पेशली उनके लिए है पर भी सभी कर सकते हैं उसके साथ साथ उनके भी जो तकलीफ है वह भी ठीक हो सकती है उसके साथ साथ यह बहुत ही ज्यादा सहज है यह कोई भी कर सकता है बिल्कुल बिस्तर पे लेटा हुआ भी आदमी कर पाएं इतना हमने इसको सहज कर दिया है उसके साथ साथ थोड़ा सा तो इस तरह से smile रखते हुए दिख करेंगे तो हमारे internal organs जो है या हर्मोनल changes है वो उस तरह से बनते हैं और उसके कारण हमारे body की flexibility और mind की flexibility बढ़ती है तो इस तरह से करते करते हम यह आसान बहुत सुन्दर तरीके से समझेंगे और करेंगे ठीक है तो चलिए सबसे पहले कोई भी चीज शुरुआत करने के पहले हमें गुरू का आशिरुआत होना होता है तो उसके लिए हम गुरुवंदना करेंगे दोनों हाथों को जोड़ लीजिए हलके से दोनों आखे बंद कर सकते हैं गर्दन हलकी से जुकी है और पूरी शुरद्धा और विनेता के साथ अपने गुरु का ध्यान करते हैं जिस भी वेक्तिप को हम गुरु मानते हैं श्रेष्ट मानते हैं उनका ध्यान करते हुए साथ साथी बोलेंगे गुरुवंदना सांस गुरुर ब्रह्मां गुरुर विष्णु गुरुरु देवो वहेष्वरहां गुरुर साक्षा परब्रह्मां तस्में श्री गुरुवे नमाहां धीर से भी जितना भी हम जुक सकते थोड़ा सामने जुकिए मानु गुरु के पैरों पर हम माथा रख रहे हैं गुरु हमें अपनी आगे की क्रियाओं के लिए आसनों के लिए प्रहनाइमों के लिए या आशिरवाद भी दे रहे हैं चलिए देड़े से सीदे आखे खोल लीजिए थोड़ी सी स्माइल देजिए फिर से एक बार मुझे स्माइल की बहुत आवशकता रहती है चलिए अभी गनेश जी का तेवार मना जा रहा है दस दिन का बहुत ही सुन्दर यह तेवार हम मना रहे है थोड़ा सा बाहर में हम कम जा रहे है पर गनेश जी हमारे घर में बैठे है और घर में नहीं बैटे होंगे तो दिल में तो जरूर बैठे हुए है तो गनेश जी का वंदन करते हुए या आगी की क्रिया हम शुरुआत करते हैं हमारे हाथ और पैर के आखरी के चोर जो है और गंस के हमारे हाथ और पैर के कलवों में आती है तो उसके लिए भी और उसके साथ-साथ हम गनेश जी का या कोई भी आरती करते वक्त तालिया बजाते है तो उससे भी हमें फाइदा मिलता है अकुप्रेशर का थोड़ा एक एंजॉयमेंट के तोर पे हम इसको समझेंगे और करेंगे सबसे पहले क्या करना है दस बार इस तरह से पहली उंगली को मारते रहना है मारिये बहुत सिंपल है थोड़ा सा स्माइल देते रहे है और मारते रहे है अब दस होने के बाद दो उंगली से मारिये दो उंगली से मारिये उसके बाद तीन उंगली से मारते रहें बड़ा मज़ा आएगा एंजॉय कीजिए बच्पन की यादों को ताजा कीजिए उसके बाद चार उंगली से पाइदा भी होगा और अच्छा भी लगेगा उसके बाद पाच उंगली से चलिए बाएं हाथ से दाएं हाथ के उपर पहली उंगली दस बार थोड़ा जोर से मारी है मज़ा आएगा दस बार होने के बाद दो उंगली पीरी टीन उंगली का आनन लिजिए थोड़ा सा स्माइल रखिये न क्या फरक पड़ता है आदा घंटा कम से तो हम स्माइल वैसी रखे तो अपने चेहरे भी तेज़ो हो जाएगा चार उंगली मारते रही है बढ़िया थोड़ा जोर से फिर पाच दस बार मारिये थोड़ा जोर से बढ़िया मज़र आएगा चलो बढ़िया चलिए इसके बाद हम करेंगे बहुती सुन्दर सहज क्रिया है और बहुती फायदेमन क्रिया है नाम है संदी संचलन संदी हमारे जोड जोइंट जितने भी हमारे जोइंट है वो पूरी तरह से खुल जाते है इसके साथ साथ इसमें वात वारी जो दिक्कति या तकलिफ रहती है वो भी फायदेमन होती है उसके साथ साथ हमारी नर्वस सिस्टिम एक्टिवेट होती है इसमें नियूरोंस एक्टिवेट होती है उसके साथ साथ हमारी मस्कुलेटरी सिस्टिम ठीक होती है तो इस तरह से एक सिंपल एक संदिस अंचलर में इतने सारे फायदे हमें मिलेंगे थोड़ा सा मैं खड़ा रहूंगा तो मुझे बताईएगा कि मैं बराबर पूरा आपको दीख रहा हूं कि नहीं दिस्तो है पूर्णा यह सर चलिए बहुत बढ़िया चलिए इस तरह से दोनों हाथों को सामने लीजिए हाथों की उंगलियों को पूरी तरह से स्ट्रेच कीजिए तान लीजिए जोर से बाहर खीचिए उंगलिया फैल गई है उसके बाद अंगुठा उपर से लगाकर जोर स से दवाई यह पूरी शक्ति से ताकत लगाई है थोड़ा सा फिर खोलिए उंगलिया बाहर के और खीचिए खीच रहे है थो कि उंगलियों में जलन हो रही है मैसूस कीजिए फिर एक बार मुठी बंद कीजिए था रे सर के अभी दिख रहे हाथ नहीं है अभी अभी दिख नहीं है कि आता है तो चलिए दिख भी नहीं रहे होगे तो भी आप कर सकते कोई दिक्कत नहीं पर दिख रहे तो ज्यादा अच्छा है चलिए तीचे उंगलियों को बाहर कि एक में थोड़ा एड़्जस्ट करता हूं मैं कि अभी देखिए हां दिस्ता याता व्यवस्तित व्यवस्तित ना चलिए इस तरह से दो तीन बार वड़ियासा खीच के बंद कीजिए तोड़ी ताका जोर से लगाईए गुस्सावसा आरा होगा तो निकाल दीजे मुठी पर ही चलिए अब मुठी हलकी रखेंगे दवाईए गानी और अब कलाई से इस तरह से धीरे धीरे और पूरा गोल घुमाएंगे पूरा गोल घुमाईए दिलकुल धीरे धीरे जितना सहस तरीके से घुमाना है उतना अच्छे रहेगा और ज्यादा लंबे समय तक पायदा तीन बार क्लॉक्वाइज और तीन बार अभी एंटी क्लॉक्वाइज करेंगे उतनी ही सहस्ता से कीजिए आनंद पूर्वक तो चैरे पर थोड़ी स्माइल रखते हुए बरकरार रखिये स्माइल आदा घंटा आपके गाल दुखने लगेंगे इतने देर स्माइल रखके गुमाते रहिए धीरे धीरे बहुत बढ़िया बहुत सुन्दर धीरे धीरे थोड़ा पेशन्स बढ़ेगा आपका धीरे धीरे गुमाने से चलिए उसके बाद बारी आते हैं हमारी कोहनी की इसके लिए क्या करना है लेफ बाया हाथ दाहने कोहनी के इस तरह से नीचे रख पिर निखकते इस तरह से गोवाना है को सामने आने के बाद कोहनी सब्सक्रीर से हाथ देख लिजए उसके बाद फिर बाजू से आएगा तुम उठी खनों से लगती है चलिए इस तरह से घुमाते रहिये धीरे धीरे पूरा बोल अभी हमारी कोहनी कि सारी जो तिकत है प्रॉब्लेम्स है वो पूरी तरह से निकल रही सोच के साथ कीजिए सोचना बहुत ज़्यादा ज़रुदी है और उसके साथ साथ फिर अनुभाव भी कीजिए बहुत सिंपल तरीका है चलिए उल्टा एंटिक्लॉक वाइस इतना ही धीरे थोड़ा सा हमा चलिए बढ़िया वेरी गुड़ चलिए तीन बार होने के अब आदा भी दूसरे हाथ के लिए लेफ्ट हैंड के लिए तो राइट हैंड नीचे से आएगा चलिए घुमाईए है हमारा पूरा धान हमारा कोहनी में है किस तरह से उस कोहनी का हमें फायदा मिल रहा है वहां की नसनाडिया फ्लेक्सिबल फ्री होते जा रही है उसके और ध्यान दीजिए यह शरीर बुद्धी और मन का संगम है योग याने चलिए उल्टा एंटिक्लॉक्वाइज विरुदिरिशा से उतनी सहस्ता के साथ थोड़ा सा स्माइल रखते हुए एंजॉय करते हुए दीरे दीरे पूरा गोल कोनी का कोई तकलीफ आगे में चलके आपको नहीं होगी तिछ ठोटी और सुन्दर किया है पर यह दीरे दीरे पूरा गोल गुमते जा रहा है हाथ चलिये इसके बाद बारिये के हमारी शॉल्डर की कंदो के लिए δεν हाथ फिर एक बार सामने ले लिजें दोनों तेरी को उपर लेकर पांचों उंग्लियों को इस طरह से मिलाइए उसके बाद कंदों पर रखिए शॉल्डर प यह सीनी के सामने उसके बाद डोनों नीचे लीजिए नीचे आने सा सुनर सा तनावार की उपर उसके बाद ऊपर लिए दंड कांग से इस तरह से चिपका लीजी चैस SI यह यह फिर एक बार सामने भी जोड़िये फिर नीचे जाने दीजिए फिर पीछे की और उपर थोड़ी स्माइल दीजिए फिर सामने कोनिया जुड़ेगी फिर एक बार नीचे पीछे पीछे जाने के बाद हलका सा रुखिए थोड़ा सा बड़िया उपर दंड कान से लगाईए सामने सहस्ता से कीजिए पर इसी को उल्टा करेंगे भी एंटी क्लॉक्वाइस फिर एक बार उपर फिर पीछे नीचे सामने उपर बाजू में पीछे नीचे सामने करते रहिए फिर से एक बार आप किजिए उपर जाने दीजिए बाजू में जाने दीजिए पीछे में नीचे में सामने और फिर कोणियों को इस तरह से हाथ सिदे कर लिजे और हाथ नीचे ले लिजे योग ऐसी एक क्रिया है जिसमें तनाव भी है और रिलाक्सेशन भी है तो अभी हम दोनों हाथों को आखे बंद कर लिजे ये खड़े हैं सिधे सिधे दोनों हातों को ढीला छोड़ दीजे रिलाक्स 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 कंदों से लेकर हातों की उंगलियों तक पूरा तान तनाव खतम होते जा रहा है हल किसी कंदों में गर्माहड भी है रिलाक्स चलिए अब बारियाति है हमारी आखों की इतनी सुन्दर दुनिया देखने के लिए उतनी हमारी आखे भी सुन्दर होनी चाहिए तो उसके लिए छोटी सी क्रिया थोड़ा समय सामने आ जाता हूँ आप फिर से एक बार मुझे बताईए मैं ठीक से दिख रहा हूं की नहीं आप लोग उसी तरह से कर सकते हैं आप दिख रहे हैं दिख रहे हैं चलिए आखे सीधी रखिए फिर दायनी और पूरे राइट में लेके जाईए गर्दन नहीं लेके जाना है सिर्फ देखना है फिर एक बार सीधे फिर लेट बाई और थोड़ी सी स्माइल सीधे फिर राइट इस तरह से होरिजंटल एक लकीर निकालनी है जमीन से समानतार हमें एक लकीर निकालनी है निकालते रहिए डायवी कड़ून उजवी कड़े और उजवी कड़ून डावी कड़े हळू हळू पूर्ण बाजुला बगयाचा है फक्त मानसर गर्दन सीधी चलिए टीन बार होने के बाद अभी फिर एक बार सीधे देखिए अब उपर की और वर्ति फिर एक बार उपर धीरे धीरे पूरा उपर किस्टेच कीजिए माथे तक फिर नीचे धीरे थीरे इस तरह से करते रहिए धीरे धीरे ऊपर से नीचे और नीचे से उपर आखों की पुतलियों की हलचल जो हो रही है उसकी और ध्यान है चलिए सिधे अब फिर से एक बार हम राइट दायनी और देखेंगे उजवी कड़े नीचे बाई तरफ लेफ्ट में उपर याने गोल घुमाना है फिर एक बार राइट चलिए इस तरह से धीरे धीरे पूरा ग पूरा गोल घुमाते रहिए पिरवत राविया सहद सुंदर क्रिया होते है मांना याटी वक्त डोड्य है आपन वगधनाय है प्रहतन करतो है पूर्ण गोल गलोक्वेस तीनदा आने आता अंटिकलोक्वेस तीनदा विरुद्द दिशे नहीं अंटिकलोक्वेस करेंगे उतना ही धीरे-धीरे पूरा गोल गुमाते रहिए इससे हमारा पेशन्स भी बढ़ता है धहर्य बढ़ते बढ़ रहा होगा आपका धहर्य तो थोड़ा सा स्माइल कर लीजे चलिए धीरे से सिधे अब आखे बंद कीजिए थोड़ा सा टाइट बंद कीजिए जोर से दबाई अंदर बढ़ी कीजिए भी धीरे से खोल कर पूरा मात्य तक इसकानों भोलीजिए फिर एक बार बंद इस तरह से कीजिए टाइट बंद करना है और जोर से बढ़ी करना है करते रहिए दो-तिन भार बड़ा मज़ा आएगा एंजोई कीजिए चोटे चोटे बच्चे देखेंगे आपको तो हसे रहेंगे आपको देखकर आप भी हसी है थोड़ा सा भी फास्ट करेंगे जल्ली से बंद करके जल्ली से खोलिए डोड़े मार लेना सक्या ना चलिए करते रहिए फटा फट थोड़ा सा बढ़िया मज़ा आ रहा है एंजोई कर रहे हम चलिए आखों को भी हलके से बंद कर लीजिए पूर्ण ढ़िले सोड़ूंद्य डोड़े रिलाक्स कर लीजिए आखे पलके अंदर की पुतलिया वहां की मास पेचिया ढ़िली मैंने पहले भी बताया था कि योग में शरीर और मन और विचार ये तीनों का संगम होता है इसलिए सबसे जादा इसमें प्रभाव आता है या परिणाम दिखता है मन जब तक नहीं जुड़ेगा तब तक इसका असर उतना नहीं समझ में आएगा रिलाक्स चलिए आके खोलेंगे अब बार्याति है हमारी गर्दन की सीधा देख रहे गर्दन से अब धीरे धीरे दायनी और राइट में आपकी इस तरह से गर्दन लेके जाईए और राइट में चेहरा दिखाई आपका एक्स्ट्रीम होने के बाद फिर धीरे धीरे बापीस आईए बहुत की क्रिया सिंपल है परन्तों बहुत ज्यादा प्रभाव शालिए पहले भी बताया था हमाने अभी लेफ्ट में लेके जाईए बाई और पूरा एक्स्ट्रीम लेफ्ट इससे आपके थ्रोट के भी इंफेक्शन कम होते है धीरे धीरे सीधे पिर एक बार स्माइल देते हुए राइट में लेके जाईए पूरा extreme right में आने के बाद पिर एक बार धीरे धीरे सीधे गर्दन की सारी तकलिफे निकल जाएगी बाजू में पूरा extreme आखरी तक फिर सीधा अब नहीं बोलना सीखा था, अभी हम हाँ बोलना सीखेंगे, ठीक है, तो धीरे धीरे गरदन नीचे की और लेके आईए, फिर सीधी कीजिए, बाजू में लेके जाना है हमें, राइट में बाजू में जुका ये चैरा सामने ही रहेगा, दायना कान, दायना कंदे को लगानी कोशिश, हाँ बोलना है अभी हमें, सीधे, अब बाजू तरफ, लेफ्ट कान, लेफ्ट कंधा, फर धीरे धीरे, फिर एक बार सीधे, फिर दायनी और राइट में, बहुत बढ़िया, एंजॉय कीजिए, सीधा, लेफ्ट, बाजू तरफ, देखते चाहिए, बंसे अनुभव करते चाहिए, कि एक एक गरदन की गले की नस्ताडिया किस तर से खुलते जा रही है, बड़िया सुकून, अनुभव आता है, मज़ा आता है, चलिए, सीधे, अब नीचे की और, धीरे धीरे नीचे हनू से लगाना है, जिनको गरदन की बहुत तकलिफ हो सिर्फ सामने ना जुकाए, पूर हनू लगने के बाद फिर धीरे धीरे सीधे कर लिजी गरदन, उसके बाद धीरे धीरे उपर की और लेके जाए, इनको गरदन की तकलिफ है, बस इस तरह से धीला छोड़ दिया पीछे तो भी फायदा है, या कम्पिटर पर मोबाइल पर हम ज्यादा तेर तक बढ़ते हैं, तो दो मिनिट इस तरह से पीछे लटका दीजे, बड़ी अमबजा आएगा, चलिए, धीरे से सीधे, फिर एक बार नीचे, पूरा नीचे आने के बाद, फिर उपर, धीरे धीरे करते रही है, देखिए, मसाज हो रही है आपके गर्दन की, रिलाक्स होती जा रहे हम, हर एक तकलिफ, टॉक्सिन्स महा के निकल रहे हैं, फिर धीरे धीरे सीधे, गले को थोड़ा सा हलका सा दबाव मिल रहा है हमारे, थाइरे टॉंसिस ग्लैंड पर हलका दबाव है, फिर एक बार सीधे, फिर पीछे की और, धीली छोड़िए, बढ़िया, चलिए, धीरे से सीधे, गर्दन सीधेने के बाद गर्दन को भी थोड़ा सा हलका सा धीला छोड़ दीजिए, रिलाक्स, रिलाक्स, चलिए, इसके बाद थोड़ा सा एंज़ाइ करेंगे हम, डांस करते हैं, चलिए, खड़े हैं हम, कमर दी करें ने मेरी चलिए पतली है न चलिए तो इस तरह से पतली कमर के लिए बहुत फायदेबन सभी के लिए फायदेबन इससे हमारे गैसेज पीट का दर्द उसके लिए फायदेबन है और जैसी प्रेगनसी में हमारे डिलेवरी के लिए छोटी सी क्रिया बहुत फायदेबन रहेगी जितना हो सके उतना हमारे पैर को अपन जोड़के रखेंगे दोनों हातों को इस तरह से कमर के उपर रखेंगे उसके बाद सीधी रखते वे पेट को जितना सामने धकेल सकते हैं सामने लीजिए और उसके बाद राइट दाहिनी और लेके जाईए धीरे धीरे थोड़ा समाइल देते वेए पीछे लेके जाईए फिर बाइए और लेफ्ट में इस तरह से सामने के और फिर से आ रही है बहुत धीरे और पूरा गोल गुमाईए देखते जाईए मन से अनुभव करते जाईए कि हमारे कमर के और पेट के किन सनायों पे क्या असर हो रहा है बहुत सहज सुन्दर और लाबकारी यह ऐसी क्रिया है दिखनी के लिए छोटी है परन्तु इसका फायदा जादा समय तक मिलेगा हमें पैर को जोड़के रखने का भी अलग फायदा होता है चलिए इसी को एंटिकलॉक को वेस करेंगे विरुद दिशा से उतना ही धीरे गुमा रहे कि नहीं गुमा रहे हाँ बढ़िया जो भी चीज है हमको हाँ बोलना है अभी हाँ बोलना सीख लीजिए अभी तक हमने नहीं बोलना सीख ता आप हाँ बोलते रहे है गुमाते रहे है और हाँ बोलते रहे है वज़ा आ रहा है फायदा मिल रहा है बहुत बढ़िया सुदर धीरे धीरे पूरा गोल चलिए यह हो गई हमारी कमर के लिए उसके बाद आते हैं हम गुटने के तरफ थोड़ा और नीचे जाते हैं दोनों गुटने गुटनों के उपर हाथ और गुटनों को थोड़ा सा मोड़िये थोड़ा आधिक थोड़ा आधिक फिर सीधे गुटने सीधे कीजिए स्ट्रेट कर लिजे गुटने से पैर सीधा उसके बाद फिर एक बार नीचे की और थोड़ा नीचे थोड़ा नीचे और स्माइल बहुत बढ़िया धीरे से सीधे जितना हम इसमें प्रयास करेंगे उतने हमारी जंगाएं और गुटने मजबूत होते जाएंगे दो तीन बार कर लीजिए बढ़िया सुन्दर सा प्रयास है हमारा पूरा बैटना नहीं है एडी को उठाते जाना है और गुटने को मोड़ते जाना है बस इसी तरह से यह चोटी सी क्रिया है थोड़ा सा और नीचे जाने की कोशिश करेंगे वा बढ़िया फिर सिधे बढ़िया ठीक है कि यह हो गए हमारे गुटनों के लिए उसके बाद हमारे पैर की उंग्लिया और एडिया हातों कि जैसी किया था वैसे भी पैर की उंग्लियों को रेडियों को करेंगे थोड़ा सा मुझे बताई है अभी जैश्री था या रदना था ही पायर दिख रहे क्या कि नहीं अजुन मांगे जा मांगे जा मांगे तोड़े एक मिन्थे खाले करूं कि अथा अजुन थोड़ा मांगे दिस्ता है तो थोड़ा सब्सक्राइब अथा ठीक है अथा ठीक है चलिए पैर की उंगलियों को दबाईए जोर से हाथ उक्की जैसे किया था अब उपर लीजिए उंगलिया खोलिए तान लीजिए फिर एक बार अंदर एक पर पर बैलेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है उपर और अब एडी से गोल घुमाएंगे टाचे तो उन गोल फिर हो या पूर्ण गोल धीरे धीरे पूरा गोल फड़ा बैलेंस लगड़ी खेल ले होती कि नहीं लान पनी बढ़िया उल्टा एंटिक्लोक्वाइज उतना ही धीरे धीरे स्माइल देते हुए चलिए यह होगे राइट पर के लिए अभी हम इसी तरह से लेफ्ट पर के लिए करेंगे बाएं पर के लिए डावा पाय सटी दाबूया बोटा जोरा डावा पाय वर्ति ग्यून वर्ति उपर फिर एक बार नीचे अंदर फिर उपर फिर नीचे अंदर ताकत से दवाईये पर कैजूल नहीं उपर खोल लीजे उंगलिया और अब एडी से घुमाएंगे टाचे तून फिरो विया पूरा गोल सहस्ता के साथ थोड़ा समाइल रखते हुए एंजॉय करते हुए उल्टा एंटी क्लॉक्वाइस विरुद्ध दिशा से पूरा गोल बहुत बड़ी है ठीक है तो यह हो गई हमारी सारी संदी संचल ने इसके जोड हमारे खुल गए है अभी हमारे जितने भी आसन है या क्रिया है आगे की तो उसके लिए में फायदावन मिलेंगा साथी साथ हमारी मस्कुलेटरी सिस्टेम एक्टिवेट होती है ब्रेन की और नर्वस सिस्टेम एक्टिवेट होती है और जॉइंट पूरी तरह से खुल जाते है ठीक है चलिए एक और बढ़िया सा सुन्दर सा हम क्रिया करेंगे खास तोर से इसमें प्रेगनसी के लिए ब हां हां तो हाथ थोड़ा सा अपने कंदे के सीध में रखेंगे तो ज्यादा बेटर है मैंने आपको दिखाने के लिए नीचे रखे है उसके बाद धीरी धीरे जैसे मानलो हम चैर पर बैठ रहे हैं वैसे बठी चैर पर बैठ रहे हैं वैसे बैठी जितना नीचे जा सकते हैं उतना नीचे जाईए बढ़िया और थोड़ा से स्माइल बढ़ेगा देख लीजिए आपके चैरे पर फिर उपर आईए सीधे हो जाईए फिर धीरे धीरे नीचे आईए पूरा बैठना नहीं है बस थोड़ा नीचे जितना जा सकते हैं उतना नीचे जाकर उपर के और आना है इस तरह से दो तीन बार क्रिया कर लीजिए मज़ा आएगा बढ़िया कर लीजिए करते रहे थोड़ा सा इससे अपके गुटने भी अच्छे हो जाएंगे और जंगा के मासपेशिया भी अच्छे से मजबूत हो जाएगी चलिए ठीक है जिनको पॉसिबल है थोड़ा नीचे बढ़ना बढ़ कि हमने जो दो तीन क्रिया करेंगे अभी हम इस तो है कमी बढ़र इस तरह से दोनों घुटने बाहर में लेकर दोनों पैरों के तल्वों को जोड़ना है और दोनों हातों के पंजों से उंगलिया मिला कर पैर की उंगलिया पकड़ लेना है उसके बाद जितना नजदिक हो सकता है उतना नजदिक लाने की कोशिश करना है और उसके बाद फिर पैरों को गुटनों को एने उपर की और लीजिए कि इतना उपर हो सकता है उतना उपर देरे देरे करना है अपने क्षमता नुसार करना है इसमें कोई बहुत ज्यादा तक्लिफ या जवरजस्ती नहीं करनी है ठीक है उसके बाद नीचे थोड़ा सा घुटने जमीन से लगाने की कोशिश करेंगे दबाईए थोड़ा नीचे थोड़ा समाइल दीजिये आरे कि समाइल नहीं आ रही है चरिए उपर फिर एक बार दबाईए नज़दीक फिर नीचे दबाईए थोड़ा उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे हिलाटे चाहिए थोड़ा सा बढ़िया जंगा के जोड़ पूरे तरह से खुल रहे है जंगा के जोड़ के वहां के मासपेशिया खुलते जा रही है बहुत बढ़िया बहुत सुन्दर थोड़ा सा स्माइल देते रही है पर गभी कर दो करना है और उसके बाद नहीं होmain कि बढ़िया बहुत सिंपल है न चलिए यह एक है और दूसरी ओर एख है क्रिया वह एने हमारी चक्की यह भी खासतर से प्रिगणसी अ कि डिलिवेयरी के लिए बनाया है दोनों पैरों को इस्तरह से आमनी लेना हें दोनों पेरों में अंतर रखना है है उसके ऐसे हाथ से दोनों हाथ से इस तरह से पकड़ लेना है दिस्था है मैं ज ticking हाथ चलिए उसके बाद थोड़ा सा अपने पने इक श्म्ता ले जहनता है वहसह बना माथा भी कोशिश करना है पर तकलीफ नहीं करनी है बिलकुल सहस्ता के साथ कीज़े थोड़ा स्माइल देते हुए जिस वक्त आपकी स्माइल सूट जाएगी उस वक्त उसके ज्यादा प्रयास नहीं करना है हमें ठीक है चलिए सामने जुकिए फिर राइट में दायनी और दोनों हाथ क दम हो चुका है आप दिलाएए थोड़ा सा मज़ा आएगा पर मोटा नहीं चाहिए बारिक चाहिए है इससे आपके पेट के स्नाइयों भी लचीले बनती है रिगनसी के लिए बहुत ज्यादा फाइदेबन है एंटी क्लॉक्वाइज विरद दिशा से जिनका जम सकता है वो और ज्यादा अच्छे से कर सकते हैं जाजू बाजू पीछे सामने पूरा कीजिए मैक्सिमम धीरे धीरे पूरा गोल चलिए आराम से बठेंगे चलिए थोड़ा सा आपकी सुविधा के लिए मैं ये नीचे बैठकर करा रहूं आपको नए तो वैसे खड़े होकर भी ये कर सकते हैं दोनों हातों को इस तरह से बाजू में लेकि इस तरह से थमसप रखना है उसके बाद पूरा स्ट्रेच बाजू में करना है इस तरह हमारे ब्रेस्ट फिडिंग या ब्रेस्ट मिल के लिए बहुत अच्छा फायदा मिलेगा दोनों हातों को इस तरह से उपर लेके जाना फिर नीचे पीछे लेके जाना फिर उपर फिर सामने इस तरह से कंदों से गोल घुमाना है ठीक है चलिए घुमाते रहिए थोड़ा सा स्माइल देते रहिए मज़ा आएगा गुमाते रहिए गुमा रहे हम धीरे धीरे गोल चलिए क्लोकवाइज होने के बाद अभी एंटिक्लोकवाइज विरुद्धिशा से कंदे बढ़िया मजबूत हो रहे है आपको बोज उठाना है एक बच्चे का बोज उठाना है तो कंदे तो मजबूत चाहिए धीरे धीरे पूरा गोल चलिए धीरे से हाथ नीचे उसके बाद और एक बढ़िया सी सुन्दर सिक रिया आप लोग बहुत सुन्दर हो तो थोड़ा सा चैरा छुपा लीजिए दोनों हाथों से इस तरह से हाथ रखकर चैरे को छुपा लीजिए ठीक है? उसके बाद फिर दोनों हाथों को धीरे धीरे बाजू में लेके आए पूहनी से यानि कंदे से हम बाजू में लेके आ रहे पूरा पीछे जितना पीछे तलवा सामने के और आ जाएगा चेस्ट पूरी तरह से खुल गई है पिर एक बार सामने चेरे को ढख लीजिए चेरा चुपा के रखना पिर बाजू में पिर पीछे स्माइल दीजे थोड़ी सी पिर सामने पिर बाजू में पीछे चलिए दोनों हाथ नीचे यह सारी चीजे आपको एक थोड़ा सा छोटा सा सेंपल के रूप में दे रहे है और पहले मैने से लेके नवे मैने तक जितनी भी यह आसन है आपकी सुविधान उसर बनाई गई है परंतु इससे ज़्यादा विक्ति के तोर पे उसको मोडिफाई हम कर सकते है क्या हर ट्राइमिंस्टर में कौन से आसन अलग-अलग करना है वो फिर बताया जाएगा अभी जो बता रहा हूँ वो पूरे common आसनस है यह हम कर सकते सबी लोग सिर्फ इतना है कि आपका डॉक्टर का उसका जो भी अनुभव है या जो भी बताना है वो बता कर यदि मान लो बिल्कुल बेडरेस्ट है तो फिर कौन से आसन करने है वो फिर बताना चाहिए तो नॉर्मल विक्ति ने यह कर सकते है चलिए इसके बाद छोटा सा हमारा एक प्राणायम की क्रिया की तरफ हम बढ़ते है शरी से तो हमें physically fit होना है उसके साथ साथ म नहीं आते हैं जब तक हमारा दिल नहीं जुड़ता तो यह दिल मांगे मोर जितना मांगेगा उतना अच्छा है पर उसके लिए हमारा मन उसके साथ जुड़ा हुआ रहना चाहिए तो इसके लिए प्राणायम सबसे बहतरी ग्रिया है तो हमारा मन बहुत ज्यादा इस वक् बैठेंगे नीचे बैठना पॉसिबल है तो बैठिए ने तो चैर पर बैठिए और जैसे भी बैठना है परन्तु पीट को थोड़ा सा सीधा रखने की कोशीश करेंगे हम जिससे कि हमारी प्राण यह हवा की आवा गमन जो है वह अच्छे से हम कर पाएं ठिक है लीजिए छे अंक तक आपको धीरे धीरे सांस लेना आपको गिंती नहीं करनी है आपको सिरिफ सांस लेते रहना है छे अंक तक धीरे धीरे सांस लेते रहेंगे और आगे के छे अंक में धीरे धीरे छोड़ते रहेंगे बस इतनी सी सिंपल करिया है गिंती मैं करूंगा six count तक लेना और इन्हेल और आगे के six count तक and exhale करना है ठीक है चलिए लीजे सांस एक दो तीन चार पांच छे चलिए धेरे धेरे छोड़ेंगे एक दो तीन चार पांच छे तोड़ा सा मन शानत होते जा रहा है फिर से एक बार करते कोशिश लीजे सांस एक दो तीन चार पांच छे धेरे धेरे छोड़ेंगे एक दो तीन चार पांच छे बहुत बढ़िया बहुत सुंदर अभी थोड़ा सावी इसमें हम मन लगाएंगे आखे बन कर सकते हैं आप लोग मन कैसे लगाना है जब हम सांस ले रहे हैं तो यह भाव यह विचार करें कि बाहर की जो प्राण शक्ति है उर्जा है ऑक्सिजन है शितलता है वो नाक के और सक्षम बनते जा रहा है जिस वक्त हम सांस को छोड़ते है तो भाव न करें कि अंदर के पूरे टॉक्सिन्स पूरी तरह से बाहर निकल रहे हैं नाक के माध्यम से ठीक है यह भाव भी करेंगे विचार भी करेंगे लीजे सांस एक दो तीन चार पांच छे छोड़ेंग एक दो तीन चार पांच छे फिर एक बार और थोड़ा शान तभाव से ध्यान लगा कर लीजे एक दो तीन चार पांच छे छोड़ेंगे धीरे धीरे एक दो तीन चार पांच छे बहुत सुन्दर बहुत बढ़िया और थोड़ा सा हमारा मन और ज्यादा शान्त करने के लिए और शुद्ध करने के लिए और एक सुन्दर शिक्रिया नाम है ब्रामरी प्राणयम सांस लेना है कंठ को इस तरह से दबाना है गर्दन को ज्यादा जुका न नहीं है थोड़ा सा दबाना है हलके से यहां पर हमारे थायराइडर टांसेज ग्लैंड्स रहते है उसको भी शुद्ध रखने के लिए साफ रखने के लिए या एक्टिव रखने के लिए यह अक्रिया बहुत सुन्दर है कुछ नहीं बहुत सिंपल है ज्यादा से ज्यादा लंबा सांस लेना है और ज्यादा से दीरे दीरे छोड़ना है उस सास को छोड़ते वक्त गर्तन को पहले हलका सा नीचे दबा लेंगे और फिर कंठ से गले से आवाज निकालेंगे तुन आवाज कड़ा ऐसा है भुरूंगया सरका चलिए लिजिए लंबी सांस कंठ को दबाईए और आवाज शुरू थोड़ा सा प्रयास कीजिए जितना लंबा हो सके इससे भी आपको प्रेग्नेंसी में फायदा ही होगा और साथी साथ यदि थायरेड वगर किसी को है तो उसके लिए भी फायदे मन ऐसी क्रिया है मन भी शानत हो जाता है लीजे फिर एक बार करते कोशिश लंबी गहरी सां कंठा को हलके से दबा कर आवाज शुरू जितने लंबे समय तक ये वाइबरेशन्स हमारे शरीर में फैलते रहेंगे उतना जादा इन वाइबरेशन्स का हमारे शरीर और मन के उपर मस्तिश के उपर बहुत फायदा मिलेगा चलिए एक और बड़ी आसा सुन्दर सा प्राणयम हम सीखते है नाम है शनमुखी मुद्रा इसको कहीं कहीं भ्रामरी प्राणयम में बोलते है हमारे पांचों इंद् जाता है कि हमारा अंदर में ध्यान नहीं जाता है तो यह शनमुखी मुद्रा में हमारा अंदर ध्यान दिलाने के लिए बहुत सुन्दर क्रिया है साथी साथ हमारा मन और ज्यादा गैराई में उतरता है शांत होते जाता है दोनों हातों को सामने ले लिए पहली उंगली मा यह दूसरी ईंगली आंक पर रखना है आक बंद हो जायेगी तीसरी बीच चीऊ वीच की उंगली आक के नीचे नीचे रख्त हैं जीस से हम 상 lovely क्यालकी सार Raj hit हो गए और क्रिया वही है सांस लेना है और अंदर में गुंजन करना है ब्रवरे के समान ठीक है चलिए लेजे सांस कि आवाज शुरूँ चलिए और एक बार कोशिश करते हैं पूरा ध्यान लगाकर शांत अमन से लेजे सांस शुरूँ बहुत सुन्दर फिर से एक बार अपने आप कर लीजे लीजे लंबी गहरी सांस शुरूँ बहुत बढ़िया दोनों हाथ नीचे ले लीजे एक और बढ़िया सा सुन्दर सा प्राणायम हम सीखेंगे खास तोर से फर्स्ट ट्राइमिस्टर में यह थोड़ी सी तकलिफ होती है उल्टी या जलन सीने में पेट में जलन कभी-कभी मैसूस होती है तो उसके लिए नाम है शीतली प्राणायम इसके साथ साथ हमारी टेस्ट बर्ड्स भी उसमें शुद्ध होते है और इसमें ऐसे बोला गया है कि हमारे वानी से जो भी निकलेगा वो सच हो जाएगा इतनी इस शीतली प्राणायम में ताकत है उसके साथ साथ ये कूलर का भी काम करता है जिन लोगों को कभी पानी ना मिले या जलन मैसूस हो तो ये शीतली प्राणायम कर लेना चाहिए जिवा को बाहर निकलना है उसे गोल करना है और मू से धीरे धीरे सांस लेना है पर इसमें ध्यान रहे कि जिनको कभ का वगरे कोई तकलिफ है तो थोड़ा सा आहिस्ता से करे या ना भी करे तो चलेगा उसके साथ साथ जहां पर शुद्ध वायू नहीं है वहां पर भी ये नहीं किया जाना चाहिए ठीक है क्रिया देख लीजिए जिवा को बाहर निकालिए गोल कीजिए और धीर धीरे धीरे सांस को अंदर खीचते जाईए देख लीजिए पूरी तरह से सांच लेने के बाद मुझ को बंद कर लीजिए ओंटों को और नाग से धीरे-धीरे सांच छोड़िए फिर एक बार जुबा को बाहर गोल और धीरे-धीरे सांच अंदर नाग से सांच छोड़ेंगे ठीक है? और एक छोटा सा सुन्दर सा बड़िया सा प्राणायम सीखेंगे नाम है उज्ज़ई प्राणायम खास तोर से कफ, दमा, अस्तमा के लिए साथी साथ हमारे कंट की विकारों को दूर करने के लिए भी है सांस को लेते हो और छोड़ते वक्त तोनों वक्त ही खराटे भरना है आवाज निकालनी है गले से ब्राणायम में हमने सिर्फ छोड़ते वे किया था अब हमें दोनों वक्त करना है हो सकते लेते वक्त थोड़ी सी कम आवाज हो कोई दिक्कत नहीं है पर कोशिश करनी है ठीक है मैं बता रहूं देख लीजे अब छोड़ते वक्त पी चलिए करेंगे भी हमें सब लोग पीड़ गर्दन सीधी है बड़ी आशानती से बैठे है सीने में ध्यान रखिए सीने की विकारों को दूर करने के लिए साथी साथ हमारे रिदय के लिए भी फायदेवन है हार्ट अटैक और बीपी के प्रॉब्लम्स भी इसमें कम होते है चलिए लीजे सांस छोड़िए आवाज निकलती है या नहीं निकलती है वैसे तो बहुत बोलते है अभी निकाली आवाज चलिए फिर से एक बार थोड़ा कोशिश करते है छोड़ते वक्त भी चलिए बढ़िया दोनों हाथों की योग मुद्रा पहली उंगली और अंगुठा मिला लेना है दोनों हाथ इस तरह से घुटने पर रखना है पीड़ गर्दन सीधी रखनी है ओंकार का जो ध्वनी है वो हमारे जीन्स तक भी जाता है जीन्स में भी बदलाव करेगा जो लोग प्रेगनट है उन्होंने क्या करना है दोनों हाथो को इस तरह से पेट के उपर रखना है बाकिकेश अभी लोग इस तरह से रखेंगे प्रेगनंसी है तो हमारी इस तरह से दोनों हाथ रखेंगे और मान के चले के हम अपने बच्चे को यह सुना रहे है उंकार के धोनी उंकार का धोनी सबसे ज़्यादा प्रभावी हमारे शरीर और मस्तिश को करता है इससे हमारे जीन्स तक भी वेरी हो सकते हैं या चेंज कर सकते हम तो यह उंकार का धोनी बड़े है आत्मियता के साथ हम करेंगे पीट गर्दन सीधी बनाक पनाकों के सामने उंकार का चित्र और उतने ही सुन्दर मनोभाव के साथ लंबा पहले सांस लेकर सांस को छोड़ते वग उंकार के धोनी को सुनना है अपने ही उंकार के धोनी को सुन शुरू फिर एक बार थोड़ी सी स्माइल देते हुए बच्चे का अनुभोर अनन्द करते हुए लीजिए लंबी गहरी सांस शुरू बहुत सुन्दर इसके ध्वनी पूरे शरीर में फैल रहे हैं फिर एक बार करते हैं कोशिश पूरा ध्यान लगाकर लीजिए लंबी गहरी सांस शुरू अपने ही इस उंकार के ध्वनी का अभी भी गुंजन चल रहा है पूरा शरीर स्थीर, मन स्थीर, शान्त हो चुका है सहज रूप से ध्यान की प्रक्रिया बढ़ रही है शान्ती कानवो धीरे से दोनों हाथों को सीनी के पास जोड़ लीजिए शान्ती पार्ट करेंगे हम एक साथ बोल सकते हैं सांस ओम शान्ती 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 है दोनों हाथों को रगड़ी पूरजा उत्पन्न कीजिए दोनों हाथों को चेहरे पे लगाना है पर यदि हाथ गंदे है तो चेहरे पे मत लगाईए साफ है तो लगा लीजिए और फिर दोनों हाथ धीरे धीरे पूरी शरीर पर भी जाने दीजिए मानों पूरी शरीर को हम यह उर्जा दे रहे है इससे हमारे स्किन तो अच्छा के भी विकार दूर होते जा रहे है जितना अधिक हम भाव रखेंगे इसमें उतना बेतरीन फायदा रिजल्ट हमें मिलेगा धीरे से हाथ नीचे गरदन नीचे हलके से आखे खोलेंगे गरदन स्यदी करेंगे सभी को प्रणाम समाधान बढ़ी आसी स्माइल दीजिए थोड़ी सी थोड़ी और मुस्कर आईए बहुत बढ़िया सुन्दर एक ही पॉइंट मैं बताना चाहूंगा अभी जैसे बीच में मैंने जेनेटिक्स के बारे में बताया था तो इसमें और एक प्रेग्नेंसी के वक्त और एक ज़्यादा ध्यान देने वाली क्रिया है वो है इपिजेनेटिक्स यानि हमारे जीन्स इसमें बनते रहते हैं जीन्स तो हम चेंज नहीं कर सकते पर जीन्स जब बन रहे हैं तो उसके उपर का आवरण या उसकी जो में सबसे जादा हमारे जीन्स बनते जा रहे हैं तो जब भी कोई बनने की क्रिया है उस वक्त यदि μटड़ा बनाता है जब वह मिट्टी गिली रहती है तो उसको जो आकार देते हैं वो उसी ढंग से फिर आखरी में बन जाता है ठीक उसी तरह से हमारे जो जीन्स अभी बनते रहे हैं बढ़ते रहे हैं तो उसके लिए ये एपिजेनेटिक्स बहुत ही जादा काम में आता हैं तो योग और प्राणायम ये दोनों चीजे बहुत ही जादा फायदेमंद है इसके लिए जैसे हम योग प्राणाय हम इसमें निरंतर रूप से करते रहेंगे तो इसका हमारे जीन्स की ऊपर भी फायदा मिलेगा और फिर क्या होगा आगे में आने वाली जो पीडी है उसके लिए भी अभी आप फायदा दील आ रहे हो यानि ये सिर्फ आप के लिए नहीं कर रही हो आपके आनेitan फीडियों अब mobile और health हमारे बच्चे के लिए कैसे इसमें कारगर सिद्ध होते हैं या फायदा होता या नुकसान कर सकते हैं यह मैं आपको बताऊंगा जैसे mobile के जो radiation है वो हमारे milk breast में थोड़ा सा अटकाव पैदा करती है तो milk बराबर नहीं आता है तो उससे क्या होता है फिर बच्च कि कोशिश करता है उसकी process mind की process वैसी बनती है कि जादा चाहिए फिर मुझे फिर बड़ा होने के बाद भी खाना भी उसी तरह से खाता है कि नहीं मुझे जादा चाहिए कितनी जरूरत है इसकी तरफ जानने देता क्योंकि हमारी mind की processing यह हुई है कि मुझे जादा चाहिए तब उसकी बात क्या होता है फिर वो मुटा पाबढ़ता है मुटा पाबढ़ने से फिर क्या होता है कि हमारा fats यदि बढ़ते चाहेंगे तो हमें diabetes sugar की बिमारी बढ़ती है उसके साथ साथ आजकल pregnancy की जो points है वो भी problem देते है और diabetes बढ़ेगा तो और भी बहुत सारे रोग ह होते जाएगे इस तरह से यह chain reaction बहुत लंबे समय तक और बहुत लोगों के पीडियों तक इसका फैलते जाता है तो बढ़िया प्यार से यह जीन्स की तरफ थोड़ा सा देखना है जब हम pregnant है मम्मी डैडी दोनों ने ही इसकी तरफ बड़ाबर ध्यान देना है और उसके सा साथ बात करते हुए बड़े मज़े का साथ करेंगे तो इसका फायदा हमें जरूर मिलेगा इतना ही करते हुए मैं अपने शब्दों को वान्यू को विरान देता हूं कैसे लगा मुझे बताईए जिगनेश जी मेरा नंबर सभी को वाट्सप कर दीजी या जैसे अभी जाता है कि स्वस्त रहिए सुन्दर रहिए बड़िया सा खुश्बुदार और ऐसे आटमास्फियर अपने घर में बनाए रखिए जिसके आपने बच्चे के लिए फायदे मन्द हो आप हेल्दी रहेंगे आपका बच्चा भी हेल्दी होगा आपका मन शांत होगा आपके बच्चे का भी मन्द शांत होगा अभी हम यहीं रुकते हैं अरियोग समाना कि नमस्का आइए अचिंदागा बहुत ही सुन्दर हुआ है आपका यह सेशन अवाज बराबर आ रही है कि अमने तोड़ी जगह बदल दी है मेरी क्योंकि मेरी बैटरी इसकी एकदम डाउन हो गई है इसले मैंने दुसरे दुसरी इससे बोल रही हूं है तो आज कर यह बहुत ही अच्छा हुआ कास प्रेगनेंट लेडिस के लिए दादा ने बदाया था चाहिए पुरा प्रोग्राम तो आज बहुत नहीं ने आशन हमें देखने को मिले नहीं और प्राणायम भी तो मुझे लगता है हमारी उपस्तिती काफी कम हो गई है ले यहां कोरोना में हम सबका ही मनस्वास्त है बहुत मतलब हम बहुत ज़्यादा सोच रहे है इसका क्या सब अनिश्यत्यता का माहल है सब कब बंद होने वाला है यह सब करोना के करण जो बंद बंद है इसकी वारे में हम बहुत सोच रहे है जो कि किसी के भी हाथ में हमारे में नहीं है तो हमारे हाथ में जो है तो हम मन को शांत पैसे रखें के लिए योगासन और प्राणायां की वह बहुत जरूरत है जिसका हमने फाइदा जरूर लेना चाहिए अभी कारेक्रम की आखरी मोड में जाते हैं कहीं किसी की कोई प्वेरी है क्या हो मैं पुछ रही हूं तस मिनिट हो रहे है हमारे बास यदि नहीं है तो हम आगे के आगे नहीं हुआ है जरूर अपर आगे जरूर आगे हुआ है जरूर अग पर आखर आज मी जरूर पास करूश्टो अपन कही तरास हाए का कि वह का हुआ नहीं डॉक्टर निया जो झुछ दूसरा सल्ला दिला है अग्चुली कही त्रास नहीं है, फक्त थोड़ी शुगर निगाली है, फोड़ी एक दी बॉर्डर हो तो अच्छा, तो मग आज जो पास सांगितले, ते करू शक्तो फक्त चक्की अनि कितली, कि मा कुटली है आसना, बेसिकली, आप अपल्या क्षम्ते नुसार कराईचे अस तो आपन, त्याला का इस प्रोब्लम ने, तुभी ती चेर को सांगितली पाराईची का? वो, ती पर्ण चांगितली आहे, करन शेवट चा है चामादेच नॉर्मली थोड़ी से डिलीवरी सथी फाइदय ची आहे, बढ़े, थैंक्यू, प्रिती रामभान का क्वेस्चन थ था, उन्होंने पूछा है, जोपाईचा वेले छातित खुब दुखत क्या साथी काई कराईगा? आता मारा आठवा मन्त शुरू आए. पहले पर दुखत होता का क्या अत्ताच रुपते हैं फक्त? अब उन्होंने सब कुछ मेंचन तो नहीं किया है, उसमें. ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे यदि पहले भी दुखरा या नहीं भी दुखरा है, तो अभी हमने जो उज्जे प्राणायम किया था, अब उसमें क्या दो तीन चीजे है कि वो किस वज़े से दुखरा है, अभी जैसे उन्होंने अभी याने ये स्टेज में पूछा है, तो इसका बतलब ये मैं मान के चलता हूँ कि उनको अभी थोड़ी तक्लिफ है, या चामदे, आपन जो आता उज्जे प्राणायम केला, तो करू शक्तो, शीतली प्राणायम करू शक्तो, फक्त कफ वगर शीतली प्राणायम करू नका, उज्जे प्राणायम अनि भ्रामरी प्राणायम सग्यात बेस्ट है ये चामदे, खीक है ज़र, आराद नमें एक क्वेश्चन आपके लिए भी था, आप बोली है, उन्होंना पुर्वा स्वान ने पूछा है, श्यतावरी कल्प कुंट्या म श्यतावरी कल्प शुर्वाती पासुन अस ग्याँ शक्ताथ, पहला मैने पासुन शक्ताथ, इटीज जन्नल हेल्स टाउनिक, आणी दुदा मदे एक चमसाट आकून रोज गेतला तरीपन चालता, दूरिंग प्रेग्देंसी, पन मैडम, शुगर असेल तर मों ग्याइच ऑज़ गने वाद चाहँ, एक कारन कल्प शुगर शुगर असेल तर कल्प मैं जह साखार अशते करत, श्यतावड़्यमों थे मिदेवन शुगरौई अफinky क मेड हwno और ब्लेट, पन और बजेग्ला का टैबलेटिपण गिवुशक्ता प्यर्शक्तावरीच तब कमपणी कुखली चंग यह स्थमूं ह के मालयाज की तॉन विचारलों तो संब्यें करना थीक है मुझानि दुख जाइपेश्वर पना ही ही हो दू तब आपेश्वर पन चांग लें चांग लें बड़ा मैडम शुगर असल तो काय डायट करेंचा मिंजे सो काय खूबने निगालिया बौडर वर आहे मिनाले चुप अत्य जाखता पन तुमी असा विचयार करून खाऊ नका कि मवला शुगर निगालिये शुगर निगालिये पांधरी साखर अगोईड करा, अगदी क्रेविंग असले ना जयुणान अंतर वगरे, तो थोड़ो सा खारी एक खाद, दोन खाजूर, असर थोड़ो सा गोड खावू पन शकता तुम्ही, गुड चाले का? गुड नका खावू, गुड नका खावू, गुड नका खावू, थोड़ो फार तुम्ही फोड़ा पन खावू शकता, गुड खावू शकता, गुड नका खावू शकता, गुड नका खावू शकता, गुड नका खावू शकता, गुड नका खावू नका खावू शकता, गुड नका खावू शकता, गुड नका खावू शकता, गुड नक जाने कि नाहीं नाहीं शुगरफ्री चांगला नाहीं है नाका घ्यो तुभी तु ऐख्शा थोड़ा सा गूल गूल तुमी तुछ लेले हैं अच्छा आनि सातू नाफी पित कर सकाये जिरोज चाये कि आफूर अच्छा नेखनले तुमी रोज खनले करी चालता अच्छा यह अजिए새 मोर्न नोरी रोज फेसा नहीं आपने ना रोज खायची इंचा जाली सवा तूल्ट यह लियुजान को अच्छा नाम्कीन जिएगवा तर्माइच नियुजान को तो दो भी तो अच्छा नंचार्शा एक पाना तुमाला अल पेडिश्टर निगाले लिया है आखे ला काक्री हुआ हालो हुआ हम अब आवाज इतो है ओ हो हो एक विमच्टा शाटू टीट गोड़श गेतला पैज आप जासा नहीं है थोड़शी कंदा काक्री कोथिमबेर हिर्वे जिर्चि चिरू अचा उपमा पन करूं छोटो कर ने कर देस्टर आठ्टिरلف करा एध्याश। तो उन रंगा सुच्था निए पुष्यां कि थेलुटेशर इस धर वेचिना गए ट्रूविक्तर गाइट्र थो कर 10 कि य थेन्की हॉ हां हो तुम्हाला अवर्तात का बुद्दाम ओट सब्दी खले कली आप लिया यह अपली जी जी जुजिया है गवध सोजिया है मिलेट सा दलिया है तो अधेलेबिलेट नुसर आणि तुम्चा आउडी नुसर तुम्हें आहराद गया और सखानले तरीपन सालता त। ठीक है मैं ठीक है अधेल नुसर आणिवार नगलन कुछला आहर गया है तावेशं पाथलिया नुसर आणिवाद एल्ड़न ओंडरा रहे है तुम्हीं मनाशी नुसर भी आणिवार नागंडर आणिवार्वाद पेल अधेल अधेल्य वजन कमी हुता मौडरेशन ना थाइब ऊंपधा नंबर दियु नियुग करने नंतर माजे कर तुन ची फिगरवर करूंदे कि अधा व्लाइट कारे क्रमी जी वे समता है का जिगने जादा एक जिगने जादा एक जो था यहां हूं यहां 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 इन दृष मोड़ में एट है ज़ा जा आपन शेवट चा प्रह रहा हूं अच्छा कारेक्रमा चा यहां विच्ट कि अधिए याज विलिए पुली आवा जा रहा है शेल पाजी नर्ट सेंवन्त मांद अभी मेरा फ़तम हो जाएगा तो नौवे जोत निस्टार सकती हुए पुड़ा मोठी बोचब है आप नॉन वेजिटेरियन है पहले से हालो हां तो आप खा सकते हैं आपको किस ने मना किया था किस एक बड़ेशन मोडरेशन एवरेशन आप ले सकते हैं लिमिटेशन हां लिमिटेड़ अमांट में लीजे आप लिए आप पार्ट में अगर बेसिकली आप नॉन वेचितेरियन है आपको नॉन में छोड़ना ही नहीं है ना थाइट लीविट अच्छ अच्छ प्रिंद क्लेड फेले ही वह लाग क्टेज और अब अजिंद अज़ोड और में हीमोग मिल परमें तुसमें क्या रेट परोंट का प्रॉब्लम नहीं ना? शुगर का प्रॉब्लम में है? सुगर नहीं में मझे, शुगर का प्रॉब्लम नहीं है ठीके? अब बादशा है अलो? मैं यहावाद ना? हां हां बोले हां निम्बू का स्वाइजे के खाने में डेली ओ बीटा इसके साथ साथ अंजीर हो गया खजूर हो गया दाने और गूर की चिक्की पोमोग्रेणेट, बीट रूट अच्छा कीमदरी मीडम में बाइगे शळीज के खाने खाने ही और मेडम मों रोज और पानी बीदे रिटाल न रोज पीला को नहीं आगा है तुम्हे भी ब्रीन ऐए अगे तरी शाले वह तो पर आखिए मर कि मैं एक सागर पाठक जी का कुश्चन था वट नॉट टू इट इन थ्री मंथ और प्रेग्नेंसी फर्स्ट थ्री मंथ क्या नहीं खाना चाहिए टू ट्री ट्री strive ली जो बोला जाता है वो पपी ता नहीं खाना चाहिए जैसे गुड हो अज़र्री क्रेम पेले तीन मेन और और जही डाहि pest आप आवाइब जीजे थाच अगर करके आप पीपवे घूस्त थाने से दही आप अवाइड कीजिए थाच अगर करके आप पीपे है तो वो ठंडा है दही गरम होता है उसकी बनाइन हुई छाच थंडी होती है तो यह थोड़ी सी ही चीजे आपको अवाइड करनी है और डियूरिंग प्रेगनसी सब कुछ अगर आप मॉडरेशन होते हैं को इत्स राविर नाट हार्म यू एट ओल छिए थें कन धस्त scripture कर सकते हैं शूर। सब्सक्राइब तो राज लास्ट में आज का रेक्रम के परती में अभार करते हूं पेले तो डॉक्तर शेंबेकर, सर मैडम, ओमेगा हॉस्पिटल की पुरी टीम, और उसमें से जिगनेश भाई को धन्यवाद देती हूं, जिनने उने आज कॉडिनेट किया, असमी जी हमारे साथ आने पाई, उनकी भी हमको याद आई है, क्योंकि वो बहुत लगातर हमसे, मतल को जिनके जो क्वेरिश थे, उन्होंने भी उनका अच्छे से उत्तर दिया, सचीन दादा का भी आभार व्यक्ते करती हूं, और मने शक्तिकेंद्र लुनावडा का भी आभारी हूं, इन्होंने ये कारेक्रम ओनलाइन लेने की मुझे इजाजदी, अक्री में हम शांती मंत साहत करता है। सबको दन्यवाद देके आज का कारेक्रम यहीं खतम करती हूं समाप ते करती हूं धन्यवाद थैंक्यू मैं थैंक्यू